Hello everyone, good morning, welcome to let's crack UPSC CSE Hindi. मैं सुनील अभिव्यक्ति दिल्ली मुखर्जी नगर से आप सबका स्वागत करता हूं। एक्स यूपीएससी इंटरव्यूअर, अभिव्यक्ति सिविल सर्विसेज मैगजीन का संपादक लेखक, दिल्ली में एक प्रसिद्ध कोचिंग संस्थान का डायरेक्टर, अनअकैडमी का एजुकेटर। चलिए चलते हैं आज अपनी क्लास बड़ी जबरदस्त योजना फरवरी 2020 और टॉपिक क्या है? शिक्षा में नवाचार। क्या टॉपिक है? शिक्षा में नवाचार, यानी फरवरी की अपनी योजना फरवरी 2020। याद रखिएगा, इसका जो सबसे यूएसपी है ना, जो मुझे लगा है, वो हमारे जो इसरो चीफ है ना डॉक्टर के सिवन का एक पूरा का पूरा उनका मतलब उनसे क्वेश्चन पूछा गया और उन्होंने आंसर दिया। यानी 2022 तक भारतीय मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम गगन यान होगा साकार, लेकिन उनसे बहुत से प्रश्न पूछे गए हैं। तो एक क्वेश्चन आंसर श्रृंखला है वो बड़ी अच्छी है। इसके अलावा कृत्रिम मेधा यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और इसमें भारत के लिए चुनौतियां और अवसर क्या क्या है। तो कृत्रिम मेधा अगर आप देखें, ये फोकस टॉपिक है, ये फोकस टॉपिक है, ये इंटरव्यू है, ये फोकस टॉपिक है। फोकस टॉपिक क्या? कृत्रिम मेधा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आप देखो मेरे प्यारे बच्चों, 2019 में यही निबंध पूछा गया। आप चेक करिएगा 2019 का निबंध, याद रखिएगा। तो यहां से आपको यह टॉपिक सीधे सीधे दिखाई देगा, याद रखिएगा। तो चलिए चलते हैं, यहां से अपनी यात्रा प्रारंभ करते हैं आज शिक्षा में नवाचार। और याद रखिएगा, मैं पहले ही कह चुका हूं कि यूपीएससी शिक्षा पर लगातार निबंध पूछता रहा है। सबसे फेवरेट में से यानी महिला, शिक्षा, गांधी, यह तीन अगर आप करते हैं तो एक आपको 100% मिलना तय होता है। आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को एनालाइज करिए, मेरी बात मत मानिए, मैं हमेशा कहता हूं। तो हो सकता है नेक्स्ट ईयर जैसे आप देखोगे 2000 कब आया था, 18 में 17 में सहकारी संघवाद यथार्थ या मितक, तो योजना का वो टाइटल था उस मतलब एक माह का वही टाइटल ही उठा के पूछ लिया गया। तो शिक्षा में नवाचार, ये अपने आप में निबंध आ सकता है, शिक्षा में नवाचार। तो चलिए आज पूरा का पूरा सर्च करते हैं शिक्षा में नवाचार और इसको कैसे कैसे पढ़ना है तो देख सकते हैं। अपनी सीरीज चलती है जिसमें आज हम योजना करने जा रहे हैं शिक्षा में नवाचार, फिर कुरुक्षेत्रा बहुत बढ़िया आई हुई, इस पे कौशल पे बातचीत करेंगे, फिर विज्ञान प्रगति और अभिव्यक्ति। अभिव्यक्ति पे थोड़ा सा काम इस समय रुका हुआ चूंकि मैं इसको रेनोवेट कर रहा हूं, पिछले एक महीने से ये आई नहीं है और आप लोग ये समझिएगा कि आना ही आना है। थोड़ा एक नए पैटर्न पे इसको मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूं और जिसमें बड़े आर्टिकल की बजाय यानी कि केवल पूरा फोकस क्या होगा, मुद्दा 150 शब्द, यानी कि केवल 150, 200, 250, यानी क्वेश्चन आंसर नहीं होगा।
पर वो मुद्दे ही जो उठेंगे वो केवल काम भर के मुद्दे आएंगे जिसमें आप बार बार रिवीजन करके चीजों को कंप्लीट कर सके। इस वजह से अभी थोड़ा रुका हुआ है यह, अभी 10-15 रोज के बाद ये मतलब अगला इश्यू आप ये मान चलिए थोड़ा टाइम मैं ले रहा हूं, इस पर वर्क कर रहा हूं, याद रखिएगा। तो ये अपना तो आज योजना कर रहे हैं। और इसके अलावा मैं बार बार द हिंदू को अभियान की तरह कहता हूं, अगर इंग्लिश मीडियम के मुकाबले आपको खड़े होना है तो याद रखिएगा द हिंदू को आपको अभियान की तरह लेना पड़ेगा। रोज मैं सुबह 9 बजे लाइव आता हूं, आप जरूर आए सुनने के लिए और कंपेयर करें। अगर आपको पसंद आता है अन्य लोगों की अपेक्षा तो आए, अदरवाइज जहां भी पसंद करते हैं पर हिंदू जरूर पढ़ें। याद रखिएगा द हिंदू सुबह 9 बजे मैं लाइव आता हूं, ये मेरा टाइम टेबल है यूट्यूब का। हिस्ट्री फॉर जीएस ये 2 बजे आता हूं और 9 बजे आता हूं एम लक्ष्मीकांत, याद रखिएगा 6th new edition करा रहा हूं रात को 9 बजे। और ये हमारा अनअकैडमी का लर्निंग ऐप जिसको आप डाउनलोड करें और उसके पश्चात आप चाहें तो हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म यानी कि अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेकर के आप हमारे अनअकैडमी प्लस के मेंबर बन सकते हैं। और जिस प्रकार से आप ऑफलाइन कोचिंग की संकल्पना करते हैं वैसे हमारी ऑनलाइन कोचिंग के इस प्लेटफॉर्म से आप पूरा का पूरा लाभ उठा सकते हैं, यानी आप जबरदस्त रूप से तैयारी कर सकते हैं ऑफलाइन की तरह बिल्कुल। और आप देख सकते हैं हमारे यहाँ एक वर्ष की फीस 36,000 और अभी आप सबके लिए छूट है 2 वर्ष की फीस केवल 46,800, याद रखिएगा। तो 24 महीने 46,800 याद रखिएगा, 12 महीने 36,000। तो आप देख सकते हैं कि एक साल और 2 साल केवल 10,800 का अंतर है। तो आप कोशिश करें कि जब तक यह छूट है तब तक आप 46,800 का लाभ उठाएं, 2 वर्ष के लिए एडमिशन लें। और मेरे बैच यानी कि अभी 15 फरवरी से स्टार्ट होना था, तो इसी जो स्पेशल डिस्काउंट ऑफर आया है तो इसकी डेट अब चेंज करके, याद रखिएगा इसकी डेट अब चेंज करके 20 जनवरी कर दी गई है, सॉरी 20 फरवरी कर दी गई है, आप याद रखिएगा। तो आप 20 फरवरी तक आ सकते हैं। इसी डिस्काउंट ऑफर के कारण ये डेट बढ़ाई गई है फाउंडेशन बैच की, जो 20 फरवरी से स्टार्ट होगी, याद रखिएगा 20 फरवरी से आप मेरे साथ आकर के जुड़ सकते हैं। और क्लासेस कैसे चलेंगी तो आप देखें 2021, 22, 23 में स्टेज 1 में हम क्या करेंगे, ओरिएंटेशन यानी कि आप पूरा माइंडसेट प्रोग्राम डेवलप किया जाएगा। स्टेज 2 में पूरी एनसीईआरटी 6 to 12 all subject चलेगी, ऑप्शनल प्लस एमसीक्यूज इनके माध्यम से पूरा का पूरा एमसीटी मतलब एनसीईआरटी और इसी के साथ साथ ऑप्शनल विषय यानी कि हिंदी साहित्य अगर आप रखते हैं तो ऑप्शनल विषय भी इसी के साथ शुरू करा दूंगा, एमसीक्यूज कराऊंगा एनसीईआरटी का। स्टेज 3 में यूपीएससी, फिर इसके बाद जब ये दोनों फाउंडेशन पड़ जाएगा फिर आऊंगा यूपीएससी का पूरा 1 2 3 4 पेपर कंप्लीट कराऊंगा। इसके बाद स्टेज 4 में जब ये पूरी तैयारी हो जाएगी फिर प्रीलिम्स पर फोकस, और याद रखिएगा personality improvement programme in every week, एक क्लास ये लगातार चलता रहेगा। इसके अलावा जो लोग 2020 पर टारगेट हैं उनके लिए देख सकते हैं 31 मई के लिए टॉप 50 चैप्टर्स का बैच है। और याद रखें 1 जून से जैसे ही 31 मई को प्री का एग्जाम खत्म होगा, आप मुख्य परीक्षा के लिए आंसर राइटिंग पेपर 1, 2, 3, 4 और निबंध विषय पढ़ाया जाएगा, आप ध्यान कर सकते हैं। इसके अलावा वैकल्पिक विषय हिंदी साहित्य अगर आप रखना चाहते हैं तो मेरे साथ यहां पर जुड़ सकते हैं हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए चलते हैं। एडमिशन के लिए आप इस नंबर पर 9871385211 पर कॉल कर सकते हैं। अब आइए योजना फरवरी 2020। तो जैसे मैंने पहले ही कहा, क्या कहा कि याद रखिएगा यूएसपी क्या है, शिक्षा में नवाचार। तो जैसे मैंने एक उदाहरण दिया कि पीछे योजना में सहकारी संघवाद यथार्थ या मिथक, ये पूरा योजना का टाइटल था और यूपीएससी ने वही निबंध पूछ लिया, सहकारी संघवाद यथार्थ या मिथक। तो स्वाभाविक है शिक्षा में नवाचार ये ऐसे आपसे पूछा जा सकता है। याद रखिएगा शिक्षा में नवाचार ये निबंध आपसे पूछा जा सकता है। तो आप प्लीज इस टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़िए। इसके अलावा इसका फोकस इस बार का है कृत्रिम मेधा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, भारत के लिए चुनौतियां और अवसर क्या है। तो ये एक अच्छा टॉपिक है कृत्रिम मेधा पर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर। 2019 में अगर आप देखें तो कृत्रिम मेधा पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है, किसमें, निबंध में। तो आप देख सकते हैं। और ऐसा नहीं कि फिर नहीं आएगा, और अगर नहीं भी आता है जीएस में आएगा। मैं कहता हूं कहीं नहीं आता है तो अब आप अगर इकोनॉमिक्स भी लिखते हैं या आप साइंस टेक पे कुछ भी लिख रहे हैं तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, या मैं कहता हूं सामाजिक समस्याओं पर भी लिख रहे हैं, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल यानी ऑटोमेशन। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या है कि कंप्यूटर के का इस्तेमाल इस प्रकार से कि ऑटोमेशन बढ़ता चला जाए, तो स्वाभाविक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसके अलावा इसका यूएसपी है, यानी एक इंटरव्यू है डॉक्टर के सिवन का, 2022 तक भारतीय मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम यानी गगनयान पर, मतलब उन्होंने जैसे पूरा इंटरव्यू है तो उसके माध्यम से हमें पूरा इसरो का विजन पता चलेगा कि इसरो कैसे चल रहा है, क्या नहीं कैसे। तो यानी अगर इसरो पर और स्पेस पर कोई प्रश्न आता है तो इस इंटरव्यू से आपको बहुत मदद मिलने वाली है। मैं बहुत डीप लेके चलने वाला हूं, काफी डीप, आप याद रखिएगा। तो आइए चलते हैं क्या क्या है। तो सबसे पहले याद रखिए इंटरलिंकिंग, क्योंकि मैं हमेशा से एक ही बात कहता हूं, इंटरलिंकिंग इंपॉर्टेंट है। तो एक नजर यूपीएससी मुख्य परीक्षा के सिलेबस पर याद रखिएगा। तो look interlinking quality improvement programme IQIP याद रखिएगा। तो सबसे पहले यानी हम योजना पढ़ने जा रहे हैं शिक्षा में नवाचार, लेकिन हमें ध्यान यही रखना है, क्या ध्यान रखना है कि हम इसको यूपीएससी के अकॉर्डिंग पढ़ने जा रहे हैं तो यूपीएससी के अकॉर्डिंग कैसे पढ़ेंगे, तो जब तक हम सिलेबस के साथ थोड़ा सा जो है डिस्कशन नहीं करेंगे आप और मैं मिल करके, तब तक कहीं ना कहीं हम चीजों को बेहतर ढंग से समझ नहीं पाएंगे। देखिए GS 1 unit 9 यानी सामाजिक सशक्तिकरण क्या है। GS 1 में सोसाइटी में सामाजिक सशक्तिकरण। अब मुझे आप बताइए टॉपिक क्या है, शिक्षा और नवाचार, यानी कि शिक्षा और नवाचार ये टॉपिक है। अब आप बताइए मुझे शिक्षा और नवाचार, अगर यानी एजुकेशन हो और इनोवेटिव एजुकेशन हो तो स्वाभाविक है आप मुझे बताएं सामाजिक सशक्तिकरण होगा कि नहीं होगा। यानी समाज में रहने वाले लोग अगर शिक्षित हो और कौशल युक्त हो तो शिक्षित और कौशल युक्त सामाजिक जीवन व्यतीत करने वाला व्यक्ति प्रत्येक प्रकार के अवसरों को पाएगा कि नहीं पाएगा। तो जब वो प्रत्येक प्रकार के अवसरों को पाएगा तो स्वाभाविक है सामाजिक सशक्तिकरण संभव होगा। यानी कि प्रत्येक व्यक्ति के पास संसाधन होंगे जिसमें वह अपनी क्षमता और अपनी आवश्यकता दोनों के हिसाब से अपनी भूमिका निर्वहन कर सकेगा। तो पहला पॉइंट ये है। इसके बाद देखें GS 2 यानी पेपर 2 यूनिट 13 है, स्वास्थ्य शिक्षा मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय। अब आप यहां सीधा सीधा देख सकते हैं कि टॉपिक ही है शिक्षा एवं मानव संसाधन, यानी शिक्षा और नवाचार इस बार का शीर्षक है, शिक्षा और नवाचार। तो आप देख सकते हैं कि सीधा सीधा आपके इस पेपर यानी पेपर 2 के इस यूनिट के साथ जिसे हम सामाजिक न्याय में रखते हैं सीधे सीधे कनेक्ट हो जा रहा है। यानी टॉपिक फिर से एक बार मैं आप लोगों को दिखा दूं, रिमाइंड करा दूं, शिक्षा और नवाचार यानी शिक्षा में नवाचार यहां दिया गया है, तो शिक्षा और की बजाय और गहरा शिक्षा में, तो इसका मतलब है ये सीधे सीधे लगेगा, मतलब अगर शिक्षा में नवाचार है तो स्वाभाविक है नवाचारी शिक्षा जितने भी अवसर हैं वर्तमान में उन तक, यानी वर्तमान में अवसर मतलब रोजगार तक, तो स्वाभाविक है सामाजिक सशक्तिकरण होगा शिक्षा में नवाचार। तो मानव संसाधन यानी जो आपकी जनसंख्या है अगर वो कौशल युक्त नवाचारी शिक्षा ग्रहण करेगी तो जो भी वर्तमान में अवसर है रोजगार के वर्तमान अवसर का मतलब है कि अगर तकनीकी युग में कंप्यूटर आधारित रोजगार बढ़ेंगे तो उस प्रकार के अवसर को लपकने के लिए कहीं ना कहीं आपको प्रशिक्षित, आपकी जो कार्यशील आबादी है उसको प्रशिक्षित होना पड़ेगा किसमें, यानी कि उन टेक्नोलॉजीज में। तो शिक्षा और नवाचार इसका मतलब यहां से सीधे सीधे कनेक्ट हो रहा है। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं, GS2 unit 15 है, शासन व्यवस्था पारदर्शिता और जवाबदेहिता के महत्वपूर्ण पक्ष, ई गवर्नेंस अनुप्रयोग।
मॉडल, सफलताएं, सीमाएं और संभावनाएं। तो देखिए मैं हमेशा से एक पॉइंट यहां डायरेक्ट नहीं आ रहा, यहां इनडायरेक्ट हम लेंगे, इसीलिए देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, यहां हम इनडायरेक्ट लेंगे। मैं यहां यह बताना चाहता हूं कि आप बताइए कि अगर हम ई गवर्नेंस को आगे लेके चलना चाहते हैं, एक एक पॉइंट आप मुझे बताइएगा, यदि हम शासन व्यवस्था को यानी गुड गवर्नेंस में बदलना चाहते हैं, ई गवर्नेंस उसका एक महत्वपूर्ण एलिमेंट है, यानी गुड गवर्नेंस का, यानी इलेक्ट्रॉनिक गवर्नमेंट, इसका मतलब कि कंप्यूटर पर आधारित शासन। अब मुझे आप बताएं, ई गवर्नेंस यानी इंटरनेट आधारित या इलेक्ट्रॉनिक आधारित या कंप्यूटर आधारित शासन कैसे चलेगा जब तक शिक्षा में नवाचार नहीं होगा, देश का प्रत्येक नागरिक डिजिटली साक्षर नहीं होगा। आप मुझे बताएं, अगर डिजिटली साक्षर नहीं है तो आप गुड गवर्नेंस की स्थापना कैसे कर सकते हैं, ई गवर्नेंस को कैसे आप ग्रास रूट लेवल तक ले जा सकते हैं। और जब भी हम बातचीत करें इन मुद्दों पे तो हमेशा अपने दिमाग में रखें कि 69% आबादी गांव में रहती है और उसके बाद 31% शहरों में, और इसमें भी अब आप देखिए भारत में साक्षरता 74.04, तो साक्षरता शिक्षा ऊपर से कंप्यूटर शिक्षा, तो कितना अंतर है। साक्षरता यानी अपनी मातृभाषा में अपना नाम लिखना और पढ़ना, याद रखिएगा अपनी भाषा में। तो ये तो कोई साक्षरता यानी ये तो कोई डेफिनेशन नहीं हुई ना कि आप जो उपलब्ध अवसर है क्या उसी साक्षरता के द्वारा आप उपलब्ध कर सकेंगे। जो हमारी सरकारी स्कूलों की शिक्षा है उसमें गुणवत्ता की कमी है। अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने द हिंदू में भी और फिर annual status education survey असर की रिपोर्ट पढ़ी कि सरकारी स्कूलों का किस प्रकार से जो सीखने सिखाने की स्थिति है वो कितनी कमजोर है। तो आप लोग खुद विचार करें कि ऐसी पृष्ठभूमि में शिक्षा में नवाचार क्या आवश्यक है, और अगर आवश्यक है तो गवर्नेंस के लिए किस प्रकार से महत्वपूर्ण है, आप यहां से उसको देख सकते हैं। अब क्या है, जीएस पेपर 3 यूनिट 1 यानी इकोनॉमिक्स, भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, विकास, प्रगति तथा रोजगार। अब देखिएगा क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, विकास, प्रगति तथा रोजगार। अब मुझे बताइए रोजगार की एक आवश्यक शर्त क्या है? अगर देखा जाए एक आवश्यक शर्त की मैं बात कर रहा हूं, तो रोजगार की एक आवश्यक शर्त क्या है? तो स्वाभाविक एक आवश्यक शर्त है शिक्षा में नवाचार। यानी जब तक हम शिक्षा में नवाचार नहीं करेंगे तब तक हम, यूपीएससी ने एक प्रश्न पूछा था, अब इसी को उससे कनेक्ट करने वाला हूं। पूर्व प्रश्न था कि याद रखिएगा, यद्यप कि हम जनसांख्यिकीय लाभांश को, यद्यप मैं कार्ड मतलब जितना काम का वही लिख रहा हूं, यद्यप कि हम जनसांख्यिकीय लाभांश को शान से प्रदर्शित करते हैं, पर उसी समय काल में, यानी सान से प्रदर्शित करते, पर उसी समय काल में रोजगार योग्यता, उसी समय काल में रोजगार योग्यता की पतनशील दर को, रोजगार योग्यता की पतनशील दर को नजरअंदाज कर देते हैं। क्या कर देते हैं? नजरअंदाज कर देते हैं। आप देख सकते हैं। अब बताइए, तो अब रोजगार योग्यता की पतनशील दर, अब मुझे बताएं कि यानी रोजगार आपका इकोनॉमिक्स का टॉपिक है। अब ईमानदारी से आप इस विषय पर अगर विचार करें तो अब रोजगार योग्यता, यानी ये वाला पॉइंट, रोजगार योग्यता की पतनशील दर, तो इसका मतलब क्या है? रोजगार योग्यता किससे कनेक्ट होगा? शिक्षा में नवाचार जो योजना का विषय है। आप मुझे बताएं शिक्षा में नवाचार, तो शिक्षा में नवाचार रोजगार योग्यता की पतनशील दर के साथ कनेक्ट हो रहा है कि नहीं? आप देख सकते हैं बिल्कुल ही कनेक्ट हो रहा है। इसके अलावा अब जीएस पेपर 3 विज्ञान वाला खंड यूनिट 12 विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में भारतीयों की उपलब्धियां, देशज रूप से प्रौद्योगिकी का विकास और नई प्रौद्योगिकी का विकास क्या है। अब आप देखिए, अब आपको लगेगा शिक्षा में नवाचार तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पूरा एक टॉपिक है कि नहीं, कृत्रिम बौद्धिकता तो क्या है, यानी विज्ञान प्रौद्योगिकी में आप इनोवेशन करेंगे तभी तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे जीवन से, व्यवहार से, इकोनॉमी से कनेक्ट हो पाएगा। तो विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी याद रखिएगा, यहां से भी वो कनेक्ट हो रहा है। शिक्षा में नवाचार बगैर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के आगे नहीं बढ़ सकता और बगैर शिक्षा में नवाचार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी भी आगे नहीं बढ़ सकती है। ये एक दूसरे के पूरक कंपोनेंट है, याद रखिएगा। अब देखिए यूनिट 13 है सूचना प्रौद्योगिकी, अंतरिक्ष, कंप्यूटर। अब देखिए कंप्यूटर और रोबोटिक्स, ये दोनों टॉपिक आ गए कि नहीं आ गए? तो कंप्यूटर और रोबोटिक्स, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कंप्यूटर और रोबोटिक्स ही है। तो आप देख सकते हैं यहां से भी कनेक्ट हो रहा है, बाकी और नहीं, बाकी और साइलेंट कर दीजिएगा, केवल कंप्यूटर और रोबोटिक्स से। फिर इसके बाद संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण और क्षरण, पर्यावरण प्रभाव। अब पर्यावरण पर अगर कुछ लिखना है, फिर मैंने कहा डायरेक्ट नहीं लेकिन इनडायरेक्ट यहां से कनेक्ट हो जाएगा। जहां जहां मैं इनडायरेक्ट लिख रहा हूं वहां वहां इनडायरेक्ट, जहां मैं कुछ नहीं लिख रहा हूं वहां डायरेक्ट। तो अब आप खुद बताएं इनडायरेक्टली कनेक्ट होगा कि नहीं होगा, यानी कि शिक्षा में नवाचार के द्वारा हम एनवायरमेंट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा भी हम अपशिष्टों का प्रबंधन, तो ये सारी चीजें आप देख सकते हैं, आवश्यक है। जीएस पेपर 3 यूनिट 15 आपदा और आपदा प्रबंधन में भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल है, तो ये भी आप देख लीजिएगा। इसके अलावा जीएस पेपर 4 यूनिट, और ये मैं कनेक्ट करूंगा, आप लोग ये मत सोचिएगा कि केवल जीएस पेपर 4 यानी इमोशनल इंटेलिजेंस, यानी कि मशीन और मानव के मध्य के संबंध को भी हम देखने की कोशिश करेंगे, यानी मशीन और मानव। मशीन यंत्रवत काम करती है, और कृत्रिम मेधा है, याद रखिएगा। तो कृत्रिम, हम क्या पढ़ रहे हैं, इसी को भावनात्मक समझ को भावनात्मक बुद्धि भी कहते हैं, याद रखिएगा, भावनात्मक बुद्धि भी कहते हैं। तो अब भावनात्मक बुद्धि यानी बुद्धि, अगर जो भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अगर उसका संचालन करने वाला व्यक्ति भावनात्मक समझ नहीं रखेगा तो वह मशीन जो है वह मानवता को नुकसान भी पहुंचा सकती है। जरा कैसे पहुंचा सकती है विचार करिएगा। कृत्रिम बुद्धिमत्ता से रोबोटिक्स यानी रोबोट आएंगे और रोबोट क्या करेंगे, मानव श्रम को विस्थापित करेंगे, चूंकि उनकी एफिशिएंसी, उनकी गुणवत्ता और उनके कार्य के घंटे मानव से कहीं ज्यादा बेटर होंगे। ऐसी परिस्थिति में उनकी प्रोडक्टिविटी के कारण मानव श्रम पीछे छूटेगा। तो ऐसे में कारपोरेट्स को, ऐसे में सिस्टम को, ऐसे में गवर्नमेंट को, इन सबको यह विचार करना पड़ेगा कि हम प्रशासन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लाएं तो इमोशनल इंटेलिजेंस प्रशासन में रखें, याद रखिएगा। और यही है पूरी यूनिट है, भावनात्मक समझ और शासन प्रशासन में इसका प्रभाव, याद रखिएगा। तो सिंपल सी बात है, यहां से भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अब आते हैं ऐसे 125 अंकों का निबंध, 125 अंकों का। देखो ऐसे 2019 यानी क्या है, कृत्रिम, देखिए आया हुआ है। अब आप सोचिए टॉपिक ही था कृत्रिम बुद्धि का उत्थान, देख लीजिए वहां था कृत्रिम मेधा भारत के लिए चुनौतियां समाधान। तो मैं यही तो कहना चाहता हूं कि योजना की इंपॉर्टेंस इसीलिए सबसे ज्यादा है, योजना की इंपॉर्टेंस इसीलिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये एग्जाम के साथ कनेक्ट हो जाती है। अगर एक साल की योजना आप पूरा कर लेते हैं तो यूपीएससी में सीधे सीधे आप यहां से प्रश्नों को, मतलब आप प्रश्नों से खेल सकते हैं। तो कृत्रिम बुद्धि का उत्थान, भविष्य में बेरोजगारी का खतरा अथवा पुनर्कौशल और उच्च कौशल के माध्यम से बेहतर रोजगार के सृजन का अवसर। तो भविष्य में बेरोजगारी का खतरा देख सकते हैं किस प्रकार से, तो यानी कि अभी आर्टिकल में क्या है, चुनौतियां, तो ये बेरोजगारी का खतरा। अब देखिए अगर बेरोजगारी का खतरा है तो इमोशनल इंटेलिजेंस आएगा कि नहीं आएगा, भावनात्मक समझ। अब मेरे प्यारे बच्चों केवल यही नहीं है, भावनात्मक सजन समझ शासन एवं प्रशासन में इसका इंपैक्ट क्या है, शासन एवं प्रशासन में इसका प्रभाव। अब आप देख सकते हैं ये इशू है। तो यानी भविष्य में बेरोजगारी का खतरा अथवा पुनर्कौशल और उच्च कौशल के माध्यम से बेहतर रोजगार के सृजन का अवसर। तो बेरोजगारी देख सकते हैं अथवा पुनर्कौशल और उच्च कौशल, यानी कि क्या कह रहा, भविष्य में बेरोजगारी बढ़ाएगा या पुनर्कौशल और उच्च कौशल, यानी कृत्रिम बुद्धि का उत्थान एक अवसर प्रदान करेगा कि लोग उच्च कौशल से संपन्न होंगे और बेहतर रोजगार का सृजन करेंगे। तो स्वाभाविक है, देखिए पहला पार्ट उनके लिए है जो डिजिटली निरक्षर होंगे, यानी जो डिजिटल डिवाइड का कॉन्सेप्ट है कि एक आबादी जनसंख्या की डिजिटल डिवाइड का मतलब है एक आबादी जनसंख्या की जो कंप्यूटर में सिद्धहस्त है, याद रखिएगा, यानी कि सॉफ्टवेयर में, और वह अच्छा एजुकेशन लेकर के सिस्टम में आ रही है, तो वो कौन हो जाएगी? उच्च कौशल हो जाएगी, पुनर्कौशल हो जाएगी। और जो खतरे वाले हैं तो जो डिजिटली निरक्षर होंगे, याद रखिएगा, जैसे सरकारी स्कूलों में पढ़ी हुई आबादी, बहुत से निजी स्कूलों में पढ़ी हुई आबादी, ये क्या होगी? तो स्वाभाविक है जब कृत्रिम बुद्धि का उदय होगा तो इनको नुकसान होगा, यानी कि किनको, जो डिजिटली डिवाइड में डिजिटली इलिटरेट है, या अगर वो लिटरेट है तो उनका कौशल कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में, याद रखिएगा, डिमांड के अनुकूल नहीं है। ऐसी परिस्थिति में स्वाभाविक है कि क्या होगा, तो यह विषय यानी कि उनको बेरोजगारी उनके अंदर आएगी और जो हाईली स्किल्ड होंगे उनको रोजगार मिलेगा। दोनों पक्ष पे लिखना है। तो यह है कृत्रिम बुद्धि। अब ऐसा तो है नहीं कि योजना में हूबहू हर पंक्ति मिल जाएगी, लेकिन आपको इतना कुछ मिल जाएगा कि आपका काम हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं, ये हमने समझने की कोशिश करी। अब आइए चलते हैं, सबसे पहले उपराष्ट्रपति का संबोधन जो दिया गया है उसके बारे में। तो संबोधन का शीर्षक क्या है? विकास के लिए विज्ञान। देख सकते हैं आप, विज्ञान किस लिए? विकास के लिए। विज्ञान विज्ञान के लिए नहीं, प्रौद्योगिकी और नवाचार प्रमुख प्रेरक। विकास के लिए कौन कौन? विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार विकास के लिए। अब जरा पकड़िएगा, देखिए, बूंद बूंद से बनता सागर। मैं फिर एक निबंध लिखता हूं 2013 का, किसी राष्ट्र के विकास में, विकास एवं सुरक्षा में, किसी राष्ट्र के विकास एवं सुरक्षा में विज्ञान प्रौद्योगिकी क्या है? विज्ञान प्रौद्योगिकी, विज्ञान प्रौद्योगिकी सर्वोपचार है। क्या है? सर्वोपचार है, याद रखिएगा, किसी राष्ट्र के विकास एवं सुरक्षा में। तो आप देख सकते हैं किसी राष्ट्र के विकास एवं सुरक्षा में, इसका मतलब क्या हो गया कि राष्ट्र के विकास एवं सुरक्षा में विज्ञान प्रौद्योगिकी सर्वोपचार। राष्ट्रपति यही तो कह रहे हैं, विकास के लिए विज्ञान प्रौद्योगिकी और नवाचार प्रमुख प्रेरक। आप देखिए निबंध को इस पंक्ति में कैसे धारण किया गया है। अब आइए चलते हैं, इन्होंने ये बात कहां कही है, तो 27वीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस तिरुवनंतपुरम केरल में 30 दिसंबर 30 दिसंबर 2019 प्रीलिम्स का भी है। याद रखिएगा कि बाल विज्ञान कांग्रेस कहां हुई है? केरल, तिरुवनंतपुरम। उन्होंने क्या क्या कहा है देख सकते हैं कि वैज्ञानिक सोच में जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा, तार्किकता यानी किसी भी चीज का परीक्षण तर्कों के आधार पर, और खुली विचारशीलता समाहित होती है। अब देखिए ये सब क्या करेंगे, जरूरी नहीं कि हर जगह फैक्ट हो। ये आप जब पढ़ेंगे तो आपके शब्दकोश को मजबूत करेंगे, क्योंकि 1200 शब्द में एक निबंध, 1200 शब्द में एक निबंध या 200 250 शब्दों में किसी आंसर को लिखना है तो कहीं ना कहीं आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बहुत बेहतर ढंग से चीजों को प्लान करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? प्लान करना पड़ेगा। आपको शब्दकोश बनाना पड़ेगा, अपना शब्दकोश मजबूत करना पड़ेगा। ये हो गया। विज्ञान की शिक्षा बच्चों को बिना किसी पूर्वाग्रह के सत्य को खोजने की प्रेरणा देती है। पूर्वाग्रह यानी कि जाति, धर्म, इस प्रकार की चीजें, उसकी कोई आवश्यकता विज्ञान में नहीं होती है और बच्चा सत्य की तरफ बढ़ता है। इसके जरिए किसी नतीजे पर पहुंचने से पहले बच्चे विश्लेषण, सवाल जवाब और तार्किकता से काम ले सकते हैं। तो ये उन्होंने कहा। अब आप देखिएगा बच्चों की विज्ञान कांग्रेस का विषय क्या था? स्वच्छ प्रौद्योगिकी और नवाचार, यानी स्वच्छता, प्रौद्योगिकी और नवाचार, ये थीम था। तो ये जो थीम होते हैं ना, ये सब भी यूपीएससी में क्वेश्चन चाहे जीएस में और चाहे एसे वगैरह में पूछ लिए जाते हैं। तो थीम पर थोड़ा सा आप लोग काम करते रहिएगा। उपराष्ट्रपति ने कहा कि आपको पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के शब्दों से प्रेरणा लेनी चाहिए, जिन्होंने अपनी पुस्तक इग्नाइटेड माइंड्स में, प्रीलिम्स में ये किताब याद रखिएगा, कहा था सपना सपना सपना, सपना विचारों में बदल जाता है और विचार होते हैं क्रिया में परिणत हो जाते हैं। तो यानी देखिए सपने कितना देखना चाहिए। सपना सपना सपना, जब आप खूब स्वप्न देखते हैं तो सपने विचार में बदल जाते हैं और वही विचार आपको क्या करते हैं, आपको फोर्स करते हैं कि आप एक्शन करें। आप देखिए, आप यूपीएससी के लिए भी आप ias की तैयारी करते हैं, हमारे लिए कितना रेलिवेंट है इनका विचार। सपना सपना सपना, यानी आप यूपीएससी में सफल होने का सपना देखिए, बार बार देखिए, वह आपके विचारों में आ जाएगा और जब विचारों में आ जाएगा तो वह क्रिया में अपने आप परिणत हो जाएगा, क्योंकि अंदर से आपके कहीं ना कहीं आवाज आएगी। ये पॉइंट आपको याद रखना। क्लियर है? तो ये हो गया आपका यहां से। अब इसके बाद कुछ इन्होंने अपने संबोधन में, ये उपराष्ट्रपति जी का संबोधन ही चल रहा है जो राष्ट्रीय उन्होंने बाल विज्ञान कांग्रेस में कही है, तो कंफ्यूज नहीं होना, हमें तो बस केवल यहां से मुद्दे खींच लेने हैं।
अब उन्होंने ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की चर्चा करी। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि का मतलब कि विज्ञान प्रौद्योगिकी में हमारी प्राचीन काल से क्या उपलब्धियां रही हैं, यानी कि तो यह भी हमारे लिए महत्वपूर्ण होता है। जैसे आप विज्ञान प्रौद्योगिकी पर निबंध लिख रहे हैं तो कहीं ना कहीं ऐसा होता है कि अगर आप ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य दिखाते हैं तो परीक्षक पर एक अच्छा इंपैक्ट पड़ता है। तो आप देख सकते हैं भारत की चिकित्सा पद्धति आयुर्वेद 5000 ईसा पूर्व से भी पुरानी है। सिंधु घाटी सभ्यता में 2500 ईसा पूर्व तक सिंचाई और सीवरेज सिस्टम थे। 2000 ईसा पूर्व तक दक्षिण भारत में उच्च गुणवत्ता वाला गढ़ा लोहा बनाना शुरू हो गया था। शून्य का आविष्कार भी भारत के आर्यभट्ट ने किया। आर्यभट्ट की रचना आर्यभट्टियम तथा वाराह मिहिर की रचना पंच सिद्धांतिका के में विज्ञान के पुट देखे जा सकते हैं। आज ठीक है, फिर ये हो गया ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। अब देखिए निबंध राष्ट्र के विकास में विज्ञान प्रौद्योगिकी सर्वोपचार है। अब इस निबंध को लिखने में देखिए आपको पूरा ऐतिहासिक एक खंड मिल गया। अब देखिए आधुनिक युग में विज्ञान में भारत का योगदान, तो प्रोफेसर सत्येंद्रनाथ बोस बोसोन की खोज करी। प्रोफेसर सुब्रमण्यम चंद्रशेखर ने चंद्रशेखर लिमिट की खोज करी। सर सीबी रमन ने रमन प्रभाव खोजा। प्रोफेसर जगदीश चंद्र बोस ने वायरलेस संचार। तो आप देख सकते हैं, यानी कि अगर आपको भारतीय विज्ञान, भारतीय मेधा के बारे में किसी भी निबंध में, किसी अमूमन ये निबंध में ही काम आएगा, क्योंकि जीएस में तो इतना ज्यादा विस्तार से लिखना नहीं होता, तो इसीलिए मैं बार बार निबंध पर फोकस कर रहा हूं। किसी भी निबंध में ये सारी चीजें आप दिखा सकते हैं, भारत की विज्ञान, भारतीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की उपलब्धियां। तो कम से कम इतना पॉइंट आप देखिए, 1 point, 2 point, 3 point, 4 point, 5 point, यानी ये ऐतिहासिक, और ये हो गया 1 2 3 4, यानी 9 पॉइंट आपके पास ऐसे आगे जो फैक्ट है, इनको रट लीजिए। और ये मान के चलिए जब भी विज्ञान पर कुछ आएगा तो इनको हम उदाहरण के रूप में भारतीय उपलब्धियों में लिखेंगे, हम दिखाएंगे। या एक बार यूपीएससी ने पूछा हमें भारतीय होने पर गर्व क्यों होना चाहिए, तो आप खुद बताइए आपको भारतीय होने पर गर्व क्यों होना चाहिए। तो आपको भारतीय होने पर गर्व इसीलिए होना चाहिए कि हमारी एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि रही है विज्ञान की, और विज्ञान में हमारी ये भारत का योगदान पूरे विश्व को रहा है। तो आप हमें भारतीय होने पर गर्व, अच्छा आप मुझे बताइए इस निबंध को लिखना है कि हमें भारतीय होने पर गर्व क्यों होना चाहिए, तो क्या करेंगे आप? तो कम से कम भाई सारे पक्ष लिखेंगे ना, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, धार्मिक, वैज्ञानिक। तो वैज्ञानिक में देख सकते हैं ऐतिहासिक पृष्ठभूमि और आधुनिक। तो ये है हमें भारतीय होने पर गर्व क्यों होना चाहिए। तो आप देखिए बड़ा इंटरलिंकिंग है, पूरा खेला इंटरलिंकिंग का है, याद रखिएगा। अब आते हैं विद्यार्थियों में जागरूकता जरूरी है। फिर अगली बात, उन्होंने अपना ऐतिहासिक पृष्ठभूमि बताया, फिर अभी का बताया, और फिर विद्यार्थियों में जागरूकता पर बातचीत की कि विद्यार्थियों को जागरूक किया जाना चाहिए। क्या जागरूक किया जाना चाहिए?
कि विज्ञान का वास्तविक उद्देश्य लोगों के जीवन को में आराम और खुशहाली लाना है। यह पहला पॉइंट आप खुद पढ़ लीजिएगा, यानी जीवन में आराम और खुशहाली लाना है। फिर इसके बाद एक साइंटिफिक थॉट, वैज्ञानिक सोच को विकसित करना है जो इस देश की तकनीकी प्रगति में कहीं ना कहीं एक लंबा रास्ता तय करेगा। इसके अलावा यह समझना चाहिए कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी में प्रगति और नवाचार का कोई लाभ नहीं होगा, बहुत बढ़िया, यदि वे प्रयोगशालाओं में रहे। मतलब क्या है कि अगर प्रयोगशाला में आपने कोई, याद रखिएगा, अगर आपने प्रयोगशाला में कोई जो है प्रयोग किया, नवाचार किया और वो प्रैक्टिकली लोगों के बीच नहीं गया, लोग जागरूक नहीं है, उसका लाभ नहीं उठा पाए या कुछ ही लोग उठा पाए, तो वह विज्ञान प्रौद्योगिकी कहीं ना कहीं अपनी उपलब्धियों से विमुख रहेगी, दूर रहेगी। सभी शोध और आविष्कार को प्रयोगशालाओं से परे बाहर आना चाहिए और आम लोगों की समस्याओं को हल करने का प्रयास करना चाहिए। ये पॉइंट आप देख सकते हैं। अब अगला क्या है, सतत विकास और विज्ञान। अब देखिए एक एक हेडिंग में अपनी बात को कह रहे हैं, सतत विकास और विज्ञान, यानी दुनिया जलवायु परिवर्तन और ग्लोबल वार्मिंग के दुष्प्रभाव का सामना कर रही है। हमें अब इसी पृष्ठभूमि में भाई उन्होंने कहा स्थायी समाधान खोजने की आवश्यकता है और हमें प्रकृति की रक्षा करनी होगी। फिर राष्ट्र के विकास और जलवायु परिवर्तन से उपजी चुनौतियों से निपटने के लिए विज्ञान की शिक्षा महत्वपूर्ण। अब आप देखिए मैंने इन्वायरमेंट से क्यों कनेक्ट किया था, पेपर 3 से, यानी कोई विषय जैसे हम लोगों ने एक गलत फेनोमिना, विज्ञान विज्ञान की तरह, भूगोल भूगोल की तरह, सोसाइटी सोसाइटी की तरह, जी नहीं। अगर मेरी बातें आप लोग समझ पा रहे हैं प्लीज समझिए, क्योंकि रिजल्ट इसी रास्ते से है। मैं नहीं कहता हूं मैं करा पाऊंगा, क्योंकि कोई करा नहीं सकता, करा पाता तो मैं अपना ही करा लेता। लेकिन हाँ, जो मेरा अनुभव रहा है 10 वर्षों की तैयारी और पिछले 7-8 वर्षों से लगातार अध्यापन करा रहा हूं, और मेरे साथ हमेशा मेंस के ही बच्चे मिलते हैं, और तो स्वाभाविक है कहीं ना कहीं सीनियर बच्चे ही मेरे पास आते हैं, नए बच्चे आते नहीं हैं, तो इसलिए पूरा एक्सपीरियंस अच्छा खासा, मतलब आप मान के चलिएगा कि जितने भी बच्चे सेलेक्ट हो रहे हैं, और मैं मतलब पूरे दावे के साथ कह सकता हूं, एक दो को छोड़ दिया जाए, hindi medium की बात कर रहा हूं जो मुखर्जी नगर से पढ़ रहे हैं या यहां से कनेक्ट हैं, तो सारे बच्चे मुझसे किसी न किसी रूप में वो जुड़े रहे हैं, चाहे एसे में, चाहे एथिक्स में, चाहे इंटरव्यू के लिए, किसी न किसी रूप में हमेशा जुड़े रहे। तो मैं उन लोगों के साथ क्योंकि लंबा समय बिताया, फिर हमारा भी था, तो मुझे यही पता है जब तक इंटरलिंकिंग नहीं आएगी तब तक सारी समस्या बनी रहेगी। याद रखिएगा, पढ़ते जाइए, क्योंकि जैसे ना हम लोग कोचिंग करने आ रहे हैं, हम कोचिंग करते हैं, पर ये एग्जाम कंपटीशन है, यानी यहां कंपटीशन होना चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर देखिए विज्ञान और आर्थिक विकास, तो उन्होंने बताया कि विज्ञान आर्थिक विकास का मुख्य प्रेरक है, यानी स्वाभाविक है अगर टेक्नोलॉजी आती है और टेक्नोलॉजी का इन्वेस्टमेंट होता है तो आर्थिक विकास तो होगा ही होगा। इसको मैं एक उदाहरण से अगर आप लोगों को समझाऊं, आप देखिए प्राचीन काल में जैसे इतिहास आप पढ़ते हैं तो इतिहास जब आप पढ़ते हैं तो लोहे का आविष्कार 1000 ईस्वी पूर्व में हिंदुस्तान में हो गया और उत्तर वैदिक काल में इसका उल्लेख आया, लेकिन उत्तर वैदिक काल में इसका कृषि में इस्तेमाल नहीं हो रहा था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में अब विज्ञान में एक बरकत हुई। बौद्ध ग्रंथ है, उसका नाम है, बच्चों मैं लिख देता हूं, आप लोग इसको याद करेंगे, उसका नाम है बौद्ध ग्रंथ सुत्त निपात। क्या क्या नाम है? सुत्त निपात। सुत्त निपात में पहली बार मतलब बताया गया कि लोहे में कार्बन के मिश्रण से, यानी अब स्टील, अब लोहा और मजबूत हो गया कार्बन के मिश्रण से, तो तकनीकी एडवांसमेंट हुआ। अब गहरे स्तर पर जुताई संभव हुई, एग्रीकल्चरल सरप्लस आया। और देखिए जैसे ही सरप्लस आया, वैदिक काल में कोई नगर नहीं था, 6 BC में वैशाली, चंपा, ये ढेर सारे नगर आए कि नहीं आए, यानी द्वितीय नगरीकरण सिंधु सभ्यता के बाद प्रारंभ हुआ। ये होता है आर्थिक विकास, याद रखिएगा। तो यही बात यहां पर बताई गई है, आप इसको पढ़ लीजिएगा, नोट्स तो आपको ग्रुप में मिल ही जाता है। अब देखिए, अब वो पूरा टॉपिक खत्म होता है। एक बार मैं रिवीजन करा दूं जिससे आपको आउटकम मिल जाए वहां से कि यानी यहां पर उपराष्ट्रपति ने बाल विज्ञान कांग्रेस में अपना एक भाषण दिया और विकास के लिए विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार, इस पर उन्होंने पूरी बातचीत की, याद रखिएगा। और बच्चों के बारे में चूंकि स्वाभाविक है और बच्चों को प्रेरित करने के लिए, फिर उसके बाद ऐतिहासिक पृष्ठभूमि बताई भारत में विज्ञान की, फिर आधुनिक युग में भारत में विज्ञान के बारे में बात की, फिर यह भी बताया कि जागरूकता जरूरी है, चूंकि अगर सारे प्रयोगशाला में रहेंगे, प्रैक्टिकली वो लोगों के पास नहीं जाएंगे, लोग उनके बारे में जानेंगे नहीं, तो कहीं ना कहीं उसका कोई फायदा नहीं है। फिर इसके बाद सतत विकास और विज्ञान, यानी कि आप सस्टेनेबल डेवलपमेंट चाहते हैं, क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करना चाहते हैं, एनवायरमेंट में जो भी यानी पर्यावरण की जो भी समस्याएं हैं, चुनौतियां, उनका समाधान चाहते हैं, तो आपको कहीं ना कहीं विज्ञान एक बहुत महत्वपूर्ण, यानी विज्ञान की बुनियादी शिक्षा आवश्यक है। विज्ञान और आर्थिक विकास का संबंध, तो ये उनका एक भाषण सा था, उसको मैंने कोशिश किया कि आप लोगों के लिए समराइज करूं। अब आप दूसरा टॉपिक यहां से देख सकते हैं, दूसरा टॉपिक आपके सामने है, याद रखिएगा।
ठीक है, तो ये हो गया आपका। अब आइए देखिए, ये टॉपिक है, मैंने फ्यूचर ऐसे लिख दिया है क्योंकि आपको पता है कि पूछता है, तो ये टॉपिक है, यानी ये टॉपिक है, ये अब एक एक चैप्टर योजना के स्टार्ट हो रहे हैं। ये टॉपिक विज्ञान, प्रौद्योगिकी और नवाचार आर्थिक और सामाजिक विकास के प्रमुख प्रेरक हैं। क्या है? आर्थिक और सामाजिक विकास के प्रमुख प्रेरक हैं। ये देख सकते हैं आर्थिक विकास। अब पहले एक बार मैं अगर यहां समझा दूं आर्थिक विकास और सामाजिक विकास तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। आर्थिक का मतलब क्या हो सकता है आप मुझे बताइए, यानी कि इकोनॉमी का प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर, यानी कृषि और उसकी सहायक गतिविधियां, उद्योग सभी प्रकार के और सेवा। तो ये इकोनॉमी के आधार है, यानी जीडीपी। क्लियर है? तो आर्थिक विकास के आधार है। सामाजिक विकास का मतलब होता है कि शिक्षा, स्वास्थ्य, कौशल, ये सब याद रखिएगा, पोषण, ये सब विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पर डिपेंड करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर पोषण भी चाहिए तो हमें पोषण युक्त भोजन चाहिए, यानी अन्न में हमारे जो अनाज होते हैं उनमें अब हमें न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ानी पड़ेगी। क्योंकि भारत में आप लोगों ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स देखा है तो हम 102 स्थान पर, हमारे यहां अल्प पोषण, कुपोषण, वेस्टिंग, स्टंटिंग की स्थिति है। वैसी परिस्थिति में सामाजिक विकास के लिए हमें विज्ञान प्रौद्योगिकी की भूमिका सुनिश्चित करनी पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं यानी सामाजिक विकास में शिक्षा, स्वास्थ्य, कौशल, इन सब के लिए, पोषण के लिए याद रखिएगा। ठीक है, तो इसमें बहुत ये रहा टॉपिक और इसके क्या क्या निष्कर्ष है, इसमें क्या क्या किस किस बात पर फोकस किया गया है, वही वही बात इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रखी गई है, क्योंकि आपको पता है कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातों का संग्रह करके हम शिक्षा में नवाचार पर अंततः एक ओवरऑल व्यू बना पाएंगे। तो देखिए क्या कहा, भारत केवल नवाचार और रचनात्मकता में आपके बौद्धिक योगदान के साथ आने वाले वर्षों में वैश्विक नवाचार पर सभी प्रभाव डाल सकता है। भारत को एक विकसित राष्ट्र में बदलने में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की एक महत्वपूर्ण भूमिका है। जिज्ञासा, ज्ञान, ठीक है, वही सारी बातें हैं, तो इसमें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, याद रखिएगा। अब आइए चलते हैं प्रधानमंत्री द्वारा भारतीय विज्ञान कांग्रेस का उद्घाटन। तो अब आइए ये भी एक बार चलते हैं, मोदी जी का विजन लेते हैं। तो फैक्ट्स याद रखिएगा, फैक्ट्स फॉर प्रीलिम्स, प्रीलिम्स 2020 क्या है, प्रीलिम्स 2020। तो कब हुआ? 3 जनवरी 2020। कहां हुआ? बेंगलुरु में हुआ। कौन सी है? 107वीं है। थीम क्या है? ग्रामीण विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्या है, अब आप देख सकते हैं। तो इस पर हमने आपको द हिंदू में भी कराया है। अब ये थीम जो है यह स्वयं अपने आप में फ्यूचर में क्वेश्चन हो सकती है, ये एसे में भी पूछ सकता है और ये पेपर 3 विज्ञान वाले खंड में भी, ग्रामीण विकास के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। तो अब आप इसके लिए भी तैयार रहिएगा, चूंकि योजना में विस्तार से इस पे नहीं है, जितना है उस पर हम लोग बातचीत करते हैं।
अब देखिए मोदी जी ने क्या कहा, इस देश के युवा वैज्ञानिकों के लिए मेरा संदेश क्या रहा, नवाचार करो, पेटेंट करो, उत्पादन और उन्नति, यानी चार, नवाचार, पेटेंट, उत्पादन और उन्नति। तो ये उनका संदेश था। अगर ये चारों पर आप फोकस करते हैं तो याद रखिएगा जो देश है वो तेज विकास पर चल पड़ेगा। तो ये अब आप देखिए, जैसे देश के विकास के लिए चार अनिवार्य एलिमेंट अगर आपको कहीं लिखना हो तो पहला नवाचार, दूसरा पेटेंट, तीसरा उत्पादन और चौथा उन्नति, यानी सभी की उन्नति सुनिश्चित करना। फिर इसके बाद अगला टॉपिक है, क्योंकि ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब हमें क्या करना है कि पूरी योजना को एक बार आंखों से निकाल लेना है। तो आप जो जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण आएगा वो हमें पकड़ लेना, बाकी को हमें ड्रॉप कर देना। Fit India school rating system का शुभारंभ, फिट इंडिया। अब आइए चलते हैं, रेटिंग कब स्टार्ट हुई है? तो 4 दिसंबर 2019 को। कब स्टार्ट हुई है? 4 दिसंबर 2019 को। किसने किया है? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने एवं युवा कार्य एवं खेल राज्य मंत्री श्री किरण रिजिजू द्वारा संयुक्त रूप से इसे प्रारंभ किया गया है। तो आप देख सकते हैं कब, तो दिसंबर 2019 किसने किया है, ये हो गया। Fit India school rating system क्या है? निर्धारित खास मानदंडों के अनुसार फिट इंडिया स्कूल रेटिंग प्रणाली से विद्यालयों की छवि सुधारने का प्रयास की छवि सुधारने का, और स्वाभाविक है इससे एक स्पोर्ट्स का वातावरण भी बनेगा। ये पॉइंट आप याद रखिएगा। फिट इंडिया स्कूल रेटिंग प्रणाली फिट इंडिया अभियान के तहत शुरू किया गया है। और अब फिट इंडिया कार्यक्रम क्या, प्रधानमंत्री द्वारा नागरिकों में जागरूकता बढ़ाने और लोगों को स्वस्थ जीवन शैली अपनाने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए यह एक अभिनव पहल है फिट इंडिया। आपको अच्छे से पता है फिट इंडिया क्यों महत्वपूर्ण है, फिट इंडिया स्कूल रेटिंग क्यों महत्वपूर्ण है। इसको अगर मैं कनेक्ट करूं तो आप देखेंगे नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी, नीति आयोग की एक रिपोर्ट आई थी, उसका नाम था इंडिया स्टेट डिजीज बर्डन। क्या था? India state disease burden, burden मतलब बोझ, बर्डन रिपोर्ट। और इसमें यह कहा गया कि 1990 के पहले संक्रामक बीमारियां होती थी, यानी कि वायरस, बैक्टीरिया, ये सारी चीजें। 1990 के बाद गैर संक्रामक, गैर संक्रामक का मतलब होता है जीवन शैली से जुड़ी। जीवन शैली का मतलब होता है कि यानी जीवन अब ज्यादा फिजिकल वर्क नहीं है, यानी कि और ऐसी पृष्ठभूमि में अब जीवन शैली से जुड़ी मोटापा यानी ओबेसिटी, फिर इसके बाद हार्ट, फिर ब्लड प्रेशर, फिर अनेकों इस प्रकार की समस्याएं।
तो उस पृष्ठभूमि में यानी इस India state disease burden report में जो आया है जीवन शैली से जुड़ी हुई बीमारियां, तो उनको दूर करने के लिए फिट इंडिया कार्यक्रम, फिट इंडिया स्कूल रेटिंग प्रणाली दोनों भी मील का पत्थर होंगे। आप अपने दिमाग में इस चीज को बनाए रखिएगा, फिट इंडिया मूवमेंट को, और इसको आप कई जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। याद रखिएगा फिट इंडिया मूवमेंट को। अगर ये फिट इंडिया कार्यक्रम अच्छा चलता है तो एक प्रकार से स्पोर्ट्स के प्रति, स्पोर्ट्स स्पिरिट के प्रति एक भाव बनेगा। और यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था, क्या ओलंपिक में भारत 50 स्वर्ण पदक जीत सकता है? 50 स्वर्ण पदक जीत सकता है, याद रखिएगा। तो अब आप देख सकते हैं अगर इस प्रकार से एक माहौल बने तो धीरे धीरे खेल संस्कृति डेवलप होगी, और जिस देश में खेल संस्कृति जीवन शैली का एक हिस्सा बन जाए तो वहां पर 50 स्वर्ण पदक जीतने की संभावना बन जाती है। तो आप ऐसा यहां पर टैकल कर सकते हो। फिट इंडिया याद रखिएगा, जो फिट इंडिया कार्यक्रम है, जो फिट इंडिया स्कूल रेटिंग है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब आप देखिएगा फिट इंडिया स्कूल रेटिंग का मतलब कि स्कूलों को रेटिंग दी जाएगी कि ये स्कूल कितने फिट है। यहां पर बच्चों में ओबेसिटी, बच्चों में हाई ब्लड प्रेशर, बच्चों में माल न्यूट्रिशन, स्टंटिंग, वेस्टिंग, ये सारी चीजें निकाली जाएंगी। तो इससे क्या होगा, स्कूलों में प्रतिस्पर्धा होगी, और जब स्कूल में प्रतिस्पर्धा होगी तो स्वाभाविक है फिट इंडिया का कॉन्सेप्ट आगे बढ़ेगा। अब आप देखिए कि ये क्या है, फिट इंडिया स्कूल क्या है, फिट इंडिया कार्यक्रम क्या है, ये मूल्य है ना, ये वैल्यू है कि नहीं, आप मुझे बताएं। ये कोई कानून तो है नहीं, ये कोई कानून तो है नहीं कि प्रधानमंत्री ने कहा ये करना है, कोई कानून नहीं है, यानी एक प्रकार से वैल्यू है। अगर स्कूलों में शुरू किया गया तो जीएस का पेपर 4 आपके पास था, याद रखिएगा, और उसमें यूनिट 1 है नीतिशास्त्र एवं मानवीय सहसंबंध, इसी में एक है कि मूल्यों के विकास में, यानी मूल्यों के विकास में स्कूल, याद रखिएगा, परिवार और समाज की भूमिका। तो अब ऐसे में अगर स्कूल फिट इंडिया कार्यक्रम, मतलब sorry fit India school rating, परिवार और समाज फिट इंडिया कार्यक्रम से जुड़ जाएंगे तो स्वाभाविक है मूल्यों में स्वास्थ्य मूल्य भी एक महत्वपूर्ण मूल्य है, तो उस स्वास्थ्य के मूल्य का संरक्षण होगा। बच्चों मनोरंजन जो मूल्य होते हैं उनके अनेकों प्रकार होते हैं, जिसमें मनोरंजन का मूल्य, आर्थिक मूल्य, सामाजिक मूल्य, राजनीतिक मूल्य, वैसे ही स्वास्थ्य का भी एक मूल्य होता है। तो आप देख सकते हैं, आप वहां तक भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। क्लियर है? तो ये चीज है, ये बहुत महत्वपूर्ण है इस दृष्टिकोण से। क्लियर है?
फिर इसके बाद क्या है, अब देखिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री ने क्या कहा, नया भारत बनाने में स्वस्थ भारत आधारशिला है। स्वस्थ मतलब केवल शरीर में बीमारी का ना होना नहीं है, बल्कि इसका अर्थ यह है कि हम कितने प्रसन्न रहते हैं और ऊर्जा से परिपूर्ण है। इसका मतलब है, जरा पकड़िएगा, कितने प्रसन्न है और ऊर्जा से परिपूर्ण है। यूपीएससी ने एक निबंध पूछा था कि जीडीपी के साथ साथ खुशहाली महत्वपूर्ण है। क्या है? जीडीपी के साथ साथ खुशहाली महत्वपूर्ण है। तो इसका मतलब है फिट इंडिया स्कूल रेटिंग और फिट इंडिया कार्यक्रम, यह क्या है कि केवल रोग मुक्त होने की बात नहीं करते हैं, ये प्रसन्नता, खुशहाली और ऊर्जा की बात करते हैं। और इस अर्थ में जीडीपी के साथ खुशहाली महत्वपूर्ण है। इस दृष्टिकोण को यह हमारा फिट इंडिया कार्यक्रम, फिट इंडिया स्कूल रेटिंग धारण करता है, जो यूपीएससी ने पूछा है। तो आप देख सकते हैं, ये हो गया। युवा कार्य एवं खेल राज्य मंत्री ने कहा खास मानदंडों के अनुसार फिट इंडिया स्कूल रेटिंग प्रणाली से विद्यालयों की छवि चमकेगी, यानी हमारे स्कूल प्रसिद्ध होंगे। तो ये हो गया, यानी पीछे आपने समझा। अब आते हैं हम, यानी कि डॉक्टर के सिवन इसरो के चीफ, अब इनका एक इंटरव्यू है। तो हेडिंग क्या है, ये चैप्टर है, न्यू चैप्टर फिर से स्टार्ट हुआ है, न्यू चैप्टर स्टार्ट हुआ है, याद रखिएगा। 2022 तक भारतीय मानव अंतरिक्ष कार्यक्रम यानी गगनयान, तो प्रीलिम्स का यहीं से हो गया। गगनयान क्या है, क्लियर है, गगनयान होगा साकार डॉक्टर के सिवान, देख सकते हैं आप, क्लियर है। तो आइए चलते हैं, अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं। तो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई का विचार था। देखिए अब स्पेस, अंतरिक्ष, आप अंतरिक्ष पढ़ने जा रहे हैं, तो अंतरिक्ष पेपर 3 अभी आपने पढ़ा था साइंस टेक में, स्पेस साइंस एक पार्ट है, तो अब इस पर थोड़ा निगाह बनाए रखिएगा, यानी हम स्पेस साइंस पढ़ने जा रहे हैं। एक बार आप लोग पढ़िए इसको, तब मैं इसको बोलूंगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो पाएगा। एक बार आप लोग इसको पढ़िए प्लीज फटाफट।
तो अब भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक डॉक्टर विक्रम साराभाई का विचार था, क्या था कि अंतरिक्ष संसाधनों में मानव और समाज की वास्तविक समस्याओं का समाधान करने की क्षमता है। अब आप देख सकते हैं मानव और समाज की जो वास्तविक समस्याएं हैं उसे अंतरिक्ष संसाधन हल कर सकते हैं। Satellite instructional television experiment SITE यानी उपग्रह अनुदेशी, याद रखिएगा समाजशास्त्रीय, यह एक बड़ा समाजशास्त्रीय प्रयोग था, यह शिक्षा के बारे में था। कृपया इसके बारे में संक्षेप में जानकारी दें। पहला क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हुआ इनसे। क्वेश्चन नंबर 1 क्या था, यानी कि satellite instructional television experiment SITE यानी उपग्रह अनुदेशी एक बड़ा समाजशास्त्रीय प्रयोग था, यानी इसका इस्तेमाल समाज के हित में किया जाना था। क्यों? यह शिक्षा के बारे में था, इसके बारे में संक्षेप में बताइए, यानी सैटेलाइट इंस्ट्रक्शन टेलीविजन एक्सपेरिमेंट। तो प्लीज ये प्रीलिम्स की दृष्टि से देख लीजिएगा क्या है ये सैटेलाइट इंस्ट्रक्शन टेलीविजन एक्सपेरिमेंट। अब देखिए SITE, अब उनका आंसर है, क्या है आंसर? अपनी व्यापक पहुंच के कारण दुनिया में सबसे बड़ा समाजशास्त्रीय प्रयोग था। यह उपग्रह संचार प्रयोग इसरो द्वारा 1975-76 के दौरान एक वर्ष के लिए किया गया था। अब ये टाइम भी याद कर लीजिएगा प्रीलिम्स। इस कार्यक्रम ने हमारे ग्रामीणों को दिन प्रतिदिन के विभिन्न महत्वपूर्ण मुद्दों से अवगत कराया और उनके दृष्टिकोण को व्यापक बनाया। याद रखिएगा SITE अनुभव ने हमें देश के दूरसंचार, टीवी प्रसारण और मौसम निगरानी बुनियादी ढांचे के तेजी से विस्तार के लिए इनसेट प्रणाली को विकसित करने में सक्षम बनाया। आप देख सकते हैं, तो यानी इनसेट प्रणाली को सक्षम बनाया। तो पहला तो प्रश्न इनसे यह पूछा गया, यानी ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, satellite instruction television experiment SITE, ये कब का? 1975-76। दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इनसे 2 पूछा गया। क्वेश्चन नंबर 2, इसरो टेली दूरस्थ शिक्षा का हिस्सा रहा है, यानी कि टेली एजुकेशन या दूरस्थ एजुकेशन, यानी कि मैं यहां से पढ़ाऊं तो आप अपने घर में बैठ करके पढ़ सकें, इसी को बोलते हैं दूरस्थ शिक्षा, याद रखेगा। एजुसेट अग्रणी कार्यक्रमों में से एक था, यानी एजुकेशन सैटेलाइट, शिक्षा के लिए सैटेलाइट। इसकी कल्पना कैसे की गई और अन्य पहल कौन सी है, यानी कि पहले एजुसेट के बारे में बताइए और फिर ऐसी और कौन सी पहले की जा रही। देखिए शिक्षा पर ही बातचीत चल रही है, प्लीज शिक्षा में नवाचार टॉपिक से भटकिएगा नहीं। शिक्षा में नवाचार यानी सैटेलाइट, उन्हीं चीजों पर बातचीत हो रही है जो शिक्षा में है। तो सबसे पहले सैटेलाइट इंस्ट्रक्शन टेलीविजन एक्सपेरिमेंट याद रखिएगा, और फिर हम दूसरा पढ़ने जा रहे हैं क्या है, एजुसेट। तो प्लीज ध्यान रखिएगा।
अब देखिए इनका आंसर है, सीवन सर का आंसर है, एजुसेट कार्यक्रम की अभिकल्पना यानी उसके बारे में जो रूपरेखा सोच, दूरसंचार और टीवी प्रसारण के लिए, दूरसंचार और टीवी प्रसारण के लिए संचार उपग्रहों के उपयोग में जो अनुभव हासिल हुआ था उसके आधार पर की गई। 1990 के दशक के दौरान विभिन्न स्तरों पर हमारे विद्यार्थियों और शिक्षकों के बड़े समुदायों को प्रतिभा संपन्न करने वाले कई शैक्षिक तथा प्रशिक्षण कार्यक्रम सोचे गए और उनका क्रियान्वयन भी किया गया, जिनका उपग्रह के माध्यम से देश भर में प्रसारण किया गया। हमें अपने विशाल विद्यार्थी समुदाय की विशिष्ट आवश्यकताओं को समझने में सक्षम बनाया और एजुसेट कार्यक्रम की अवधारणा के लिए एक मार्ग प्रशस्त किया। याद रखिएगा, इस कार्यक्रम के दौरान विशिष्ट रूप से शिक्षा क्षेत्र के लिए GSAT-3 को लॉन्च किया गया। तो शिक्षा के लिए GSAT-3। अब आप देख सकते हैं शिक्षा प्रश्न पूछा था सर्वसाधारण, क्या सर्वसाधारण के शिक्षण के द्वारा समतावादी समाज संभव है? तो स्वाभाविक है, अगर हम टेक्नोलॉजिकल एजुकेशन सभी तक पहुंचाएंगे तो संभव है, अन्यथा जो सक्षम है उनके लिए संभव है, सबके लिए संभव नहीं है। इसका उपयोग पहुंच बढ़ाने के साथ साथ औपचारिक और अनौपचारिक शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए किया गया था। औपचारिक शिक्षा यानी कि जो स्कूली पाठ्यक्रम वाली शिक्षा है, अनौपचारिक शिक्षा याद रखिएगा जो दूरस्थ शिक्षा है। ये मुख्य रूप से अर्ध शहरी और ग्रामीण विद्यार्थियों के लिए थे GSAT-3। आज भी एजुसेट अनुभव के आधार पर उपग्रहों के माध्यम से शैक्षिक कार्यक्रमों का प्रसारण जारी है, यानी एजुसेट आज भी बेहतर वर्क कर रहा है। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, इसरो उपग्रहों के विकास में बड़े पैमाने पर विद्यार्थी समुदाय को प्रोत्साहित करता रहा है, वर्तमान परिदृश्य क्या है? यानी इसरो उपग्रहों के विकास में बड़े पैमाने पर विद्यार्थी समुदाय को प्रोत्साहित करता रहा है, वर्तमान परिदृश्य क्या है? आइए देखते हैं। यानी इसरो विद्यार्थी समुदाय, ध्यान करिएगा, विद्यार्थी समुदाय विशेषकर इंजीनियरिंग छात्र समुदाय को उत्साहित करने के लिए इसरो ने उन्हें सूक्ष्म और नैनो उपग्रहों के निर्माण के लिए प्रोत्साहित किया, यानी कि सूक्ष्म और नैनो उपग्रह बनाओ। इसरो ने इन उपग्रहों के डिजाइन, विकास और परीक्षण में भी विद्यार्थी समुदाय की मदद की है। भारत के विभिन्न विश्वविद्यालयों के विद्यार्थियों द्वारा विकसित 10 उपग्रह सफलतापूर्वक सूक्ष्म और नैनो प्रक्षेपित भी किए जा चुके हैं। इससे विद्यार्थियों को उपग्रह विकास की जटिलताओं का पता चलता है और इस क्षेत्र में वो और भी इंस्पायर होते हैं। यानी ये कहीं ना कहीं उपलब्धियां बताई जा रही हैं, ध्यान रखिएगा कभी भी प्रश्न आए। अगला क्वेश्चन, हाल में, अगला क्वेश्चन क्या है? हाल में ध्रुव, अब देखिए ध्रुव आ गया ना प्रीलिम्स, मानव संसाधन विकास मंत्रालय का कार्यक्रम का प्रक्षेपण इसरो मुख्यालय से किया गया था, आप इसे कैसे देखते हैं? अब आप देख सकते हैं ध्रुव, प्रीलिम्स, प्रधानमंत्री नवाचार शिक्षण कार्यक्रम, इसका नाम शॉर्ट में ध्रुव, एक अनूठी पहल है। क्या है? अब देखिए ध्रुव क्या है, प्रीलिम्स का क्वेश्चन है। और बाकी शिक्षा में नवाचार और शिक्षा में टेक्नोलॉजी, कुछ भी प्रश्न आएगा तो ये सब फैक्ट तो आप निकाल ही लेंगे। तो क्या कह रहा है, प्रधानमंत्री नवाचार शिक्षण कार्यक्रम ध्रुव एक अनूठी पहल है। यह कार्यक्रम प्रतिभाशाली बच्चों के कौशल और ज्ञान को और अधिक बढ़ाने के लिए उनकी पहचान करने और उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए शुरू किया गया था। याद रखिएगा, यह कार्यक्रम असाधारण प्रतिभा के धनी बच्चों को देश भर के उत्कृष्टता केंद्रों में विभिन्न क्षेत्रों के जाने माने और अनुभवी विशेषज्ञों द्वारा क्या दिया जाएगा, परामर्श दिया जाएगा, जिससे वह उनके अनुभव से परिचित होंगे और बेहतर परफॉर्मेंस करेंगे और उनकी प्रतिभा में उभार आएगा। याद रखिएगा, ध्रुव प्रतिभावान और मेधावी छात्रों को प्रतिभा उभारने के लिए एक मंच प्रदान करता है। तो ध्रुव कार्यक्रम प्रीलिम्स याद रखिएगा, बढ़िया है। और बाकी तो शिक्षा अगर आएगा तो आप कर ही लेंगे। क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है व्यक्तिगत क्वेश्चन। आप एक किसान के बेटे हैं और आपने गांव को करीब से देखा है। प्रधानमंत्री की नजर 2022 तक किसानों की आय को दोगुना करने पर। अब देखिए कृषि में विज्ञान की भूमिका, इस दिशा में आप किसानों को अनौपचारिक शिक्षा प्रदान करने में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका की कल्पना कैसे कैसे करते हैं? अमेजिंग क्वेश्चन, अमेजिंग क्वेश्चन, यानी कृषि के विकास में प्रौद्योगिकी की भूमिका। याद रखिएगा, कृषि के विकास में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका। तो मैं टॉपिक ही लिख देता हूं, यानी कृषि के विकास में। पिछली बार आप चेक करेंगे 17 या 18 में शायद कृषि के विकास में जैव प्रौद्योगिकी की भूमिका पूछ चुका है। तो कृषि के विकास में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका क्या है? अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका, कृषि के विकास में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका आप यहां से देख सकते हैं, यह होगा। तो कृषि के विकास में आइए, यानी कि अनौपचारिक शिक्षा। अनौपचारिक शिक्षा का मतलब होता है कि जैसे चौपाल, मतलब उनको प्रशिक्षित किया जाना, उसमें जो है किस प्रकार से आप या मतलब अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी उनकी किस प्रकार से मदद कर सकती है कि बीज, उर्वरक, कीटनाशक, किस समय पर कौन सी फसल उगाना, क्लाइमेट चेंज से कैसे अपनी फसलों का संरक्षण करना, ये सारी चीजें। तो आइए चलते हैं। अब देखिए बहुत बढ़िया, ये पूरा रट लीजिएगा, ये मुख्य परीक्षा का क्वेश्चन है। अब आप कहां पूछेगा, पेपर 3 में, विज्ञान वाले खंड में, इकोनॉमिक्स में, लेकिन रहेगा पेपर 3 में। पहला देखिए अब क्या कर, इसरो क्या क्या कर रहा है, किसानों और आम आदमी के लाभ के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के विकास और उपयोग के लिए सभी प्रयास कर रहा है। SITE यानी 1974-75 का जो कार्यक्रम था, जो भी आपने पीछे पढ़ा, के दौरान कृषि पद्धतियों में सुधार पर टीवी वृत्त चित्र किसानों की मातृभाषा में प्रसारित किए गए। पहला तो ये हो गया।
यानी कि वृत्त चित्र। वृत्त चित्र का मतलब होता है कि छोटे छोटे जैसे प्रसंगों के माध्यम से यह बताना कि किस प्रकार से किसान किस फसल में रिफॉर्म कर सकता है, कीटों से अपनी फसलों को कैसे बचा सकता है। वृत्त चित्र ऐसा मान लीजिए एक प्रकार की शॉर्ट फिल्म है, ऐसा मान लीजिए। फिर इसके बाद देखिए एसआईटी के बाद, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, आप रट लीजिएगा, क्योंकि कृषि के विकास में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी की भूमिका को आप किस प्रकार देखते हैं, इस संदर्भ में भारत की उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। तो भारत की उपलब्धियों का मूल्यांकन आपके सामने देख सकते हैं। अब कल्पना और इनसेट 3D जैसे मौसम की निगरानी करने वाले हमारे उपग्रह, अब आप देख सकते हैं कल्पना, ठीक है, और इनसेट 3D ये क्या है, मौसम की निगरानी करते हैं, जिसका मतलब अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी कृषि के उत्पादन में मदद कर रही है। हमारे उपग्रह मौसम की सटीक भविष्यवाणी और जलवायु अध्ययन में महत्वपूर्ण भूमिका, मौसम की सटीक भविष्यवाणी और जलवायु अध्ययन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, देख सकते हैं। दूसरा, मौसम की सटीक भविष्यवाणी से क्या होगा, कब फसल बोना है, कब काटना है, इसके बारे में हमें अनुमान लग जाएगा ना। हमारे दूर संवेदी रिमोट सेंसिंग उपग्रहों ने कृषि वैज्ञानिकों को फसलों के रोगों, अब देख सकते हैं रिमोट सेंसिंग उपग्रह फसलों के रोगों का पता लगाने, पहला फसल के बुआई रकबे के सटीक अनुमान, फसल की उत्पादकता तथा मिट्टी की गुणवत्ता का पता लगाने में सक्षम बनाया, जिससे किसानों को लाभ हुआ। आप देख सकते हैं यही 4 पॉइंट आप एग्जाम में लिख दीजिए, आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। और 18 में पूछा है जैव प्रौद्योगिकी के विकास, मतलब कृषि के विकास में बायोटेक्नोलॉजी की भूमिका, तो कृषि के विकास में अंतरिक्ष की भूमिका याद रखिएगा, ये आपसे बन सकता, चूंकि इंटरव्यू भी के सीवन सर का है। अगला क्वेश्चन, अब देखिए कितना इसमें मजा आ गया, कितने पीटी के फैक्ट मिल रहे कि नहीं मिल रहे। अगला क्वेश्चन, इसरो द्वारा आरंभ किए गए युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम युविका के बारे में, अब यही पूछ लेगा के बारे में बताएं, युविका क्या है। मान लीजिए पूछ ले, जैसे प्रीलिम्स में पूछता है कि हाल में समाचारों में चर्चा में रहने वाला युविका क्या है, तो आप कम से कम अब तो पता लगे युवा वैज्ञानिक कार्यक्रम, तो इसके बारे में पूछें क्या है। तो अब देखिए यह कार्यक्रम मुख्य रूप से अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और इसके अनुप्रयोग, यानी अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और इसका कैसे उपयोग किया जाए, इसके साथ साथ अंतरिक्ष गतिविधियों के उभरते हुए क्षेत्रों में रुचि जगाने के इरादे से युवाओं को मूलभूत जानकारी प्रदान करने के लिए है। यानी युवाओं को जानकारी प्रदान की जाएगी कि कैसे वो स्पेस टेक्नोलॉजी और उसके एप्लीकेशंस को बेहतर ढंग से समझ सके और उसका यूटिलाइजेशन कर सके। इस आवासीय प्रशिक्षण कार्यक्रम, यानी इसमें जो लोग सेलेक्ट होंगे उनको हॉस्टल प्रशिक्षण, यानी कि पूरा आवास और उसमें उनका रहना और वहीं प्रशिक्षण में प्रख्यात वैज्ञानिकों द्वारा बातचीत और अनुभव साझा करना एक, दूसरा प्रयोगशालाओं तथा संस्थानों के दौरे, तीसरा विशेषज्ञों के साथ विचार विमर्श के लिए विशेष सत्र और अंत में इससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात फीडबैक सत्र शामिल है।
तो याद रखिएगा, देश के विभिन्न भागों से विद्यार्थियों को एक साथ लाने से इस कार्यक्रम से राष्ट्रीय अखंडता में भी मदद मिलती है। राष्ट्रीय एकता अखंडता की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण। तो युविका कार्यक्रम आप देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, इसरो ने 104 उपग्रहों के सफल प्रक्षेपण से अपनी प्रभावशाली क्षमता का प्रदर्शन किया है। इसरो को प्रक्षेपण विशेषज्ञता तकनीकों में महारत हासिल होने के कारण ऐसा संभव हुआ है और उसे इसके लिए वैश्विक स्तर पर पहचान मिली है। हो गया, यानी ये तो उपलब्धियां। अब आप देखिए प्रश्न में ही आपको पूरा शब्दकोश मिल रहा है कि इसरो की उपलब्धियां, 104 उपग्रह, ये सारी चीजें आप ऐसे शब्दकोश मजबूत कर लीजिए। इसरो के आगामी कार्यक्रमों की मुख्य विशेषताएं क्या है? क्या है आगामी कार्यक्रम कौन कौन से, यानी 104 तो हो चुका और आपकी उपलब्धियां अपने आप में अप्रतिम है। अब आगे क्या है, इसरो आगामी महीनों में अपने कक्षीय ग्रह से पहले से सेवाएं दे रहे उपग्रहों की सेवाएं जारी रखना सुनिश्चित करने के लिए कई संचार और भू पर्यवेक्षण उपग्रह प्रक्षेपित करेगा। साथ ही हम उनकी सेवा क्षमताओं को उनके पूर्ववर्तियों की तुलना में, यानी जो पहले भेजे गए हैं उनकी क्षमता में बढ़ोतरी की जाएगी। इस साल उन्होंने कहा हम एक लैंडर और रोवर के साथ चंद्रयान 3 मिशन को साकार करने के लिए प्रयास कर रहे हैं, चंद्रयान 3। फिर इसके अलावा सूर्य का अध्ययन करने के लिए आदित्य 1 उपग्रह के प्रक्षेपण की योजना है। तो यह भी प्रीलिम्स, चंद्रयान 3 आया, आदित्य 1, यह भी प्रीलिम्स आप याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत ने 2024-25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का लक्ष्य रखा है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में उपकरण तथा शिक्षा कैसे योगदान दे सकते हैं? विज्ञान और प्रौद्योगिकी में क्या उपकरण तथा शिक्षा कैसे योगदान दे सकते हैं, यानी विज्ञान किस प्रकार से 5 ट्रिलियन इकोनॉमी को के लक्ष्य को प्राप्त करने में अपनी मदद कर सकता है, यह भी महत्वपूर्ण है। तो आप देख सकते हैं भविष्य में अधिक ब्रॉडबैंड संचार उपग्रहों, पहला ये, अधिक सक्षम भू अवलोकन उपग्रहों और नेविगेशन उपग्रहों के साथ साथ अधिक महत्वपूर्ण विकास की क्षमता निश्चित रूप से मौजूद है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी शिक्षा इन कार्यों के लिए आवश्यक कुशल श्रम शक्ति प्रदान करती है और विज्ञान तथा प्रौद्योगिकी के प्रभावकारी औजारों के अपने ही देश में विकास को सक्षम बनाती है। इस प्रकार उचित, पर्याप्त और स्थायी क्षमता निर्माण में विज्ञान और प्रौद्योगिकी शिक्षा की भूमिका स्वाभाविक है, यानी कि वैज्ञानिक जो भी अनुप्रयोग है और उनका जो इकोनॉमी में इस्तेमाल होता है उससे जो एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, तो वो अपने आप यहां देख सकते हैं महत्वपूर्ण है। अब देखिए अगला क्वेश्चन, समुन्नत आउटरीच कार्यक्रम, यह भी याद रखिएगा, के तहत इसरो ने छात्रों के साथ संवाद शुरू किया। इस कार्यक्रम की रूपरेखा क्या है? अब यह भी प्रीलिम्स का क्वेश्चन हो गया। समुन्नत आउटरीच कार्यक्रम क्या है?
तो इसरो के साथ छात्रों का संवाद। विद्यार्थी, अब इसका मतलब क्या है, अब इसको ऐसे ही समझा देता हूं कि भाई प्रत्येक विद्यार्थी के अंदर क्या होती है, एक जिज्ञासा होती है, वो कुछ करना चाहता है, उसके अंदर रचनात्मकता होती है। तो इन सभी चीजों पर उसको एक बेहतर प्लेटफॉर्म और बेहतर संवाद सुनिश्चित करने के लिए यह आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया गया है। तो ये हुआ पूरी बातचीत, आप उसको अपने ढंग से बना लीजिएगा। अब अगला टॉपिक है सॉरी, आइए देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, यानी जो हाईलाइटेड टॉपिक है मोस्ट इंपॉर्टेंट, कृत्रिम मेधा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, कृत्रिम बुद्धि, भारत के लिए चुनौतियां और अवसर। आप देख सकते हैं भारत के लिए चुनौतियां और अवसर। अब यहां से हम चीजों को आगे बढ़ाएंगे। तो इंपॉर्टेंट है ये, समझिए कि आप निबंध पढ़ रहे हैं, स्टेट सिविल सर्विसेज में आप सीधे ये निबंध पढ़ रहे हैं, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। क्या पढ़ रहे हैं? स्टेट सिविल सर्विसेज में सीधे निबंध आप पढ़ रहे हैं, देख सकते हैं। अब क्या है, कृत्रिम मेधा एआई के क्षेत्र में हाल की प्रगति उद्योग, सरकारों और समाज के लिए महत्वपूर्ण अवसरों की संभावना पेश करती है। किसके लिए? इंडस्ट्री के लिए, गवर्नमेंट के लिए और सोसाइटी के लिए। तो तीनों पहले यहां पर आप अपने शब्दकोश में डाल लीजिए। शिक्षा के क्षेत्र में एआई बुद्धिमत्तापूर्ण गेम आधारित ज्ञानार्जन का परिवेश, यानी खेल खेल में शिक्षा, शिक्षण प्रणाली और व्याख्या की प्रौद्योगिकियां मुहैया कराती है, यानी शिक्षा में इसकी महत्वपूर्ण भूमिका है, याद रखिएगा। इसलिए अगर एआई का इस्तेमाल मतलब शिक्षा में किया जाए तो इससे शिक्षकों की प्रभावशीलता और छात्रों की दिलचस्पी भी बढ़ेगी। तो पहली बात यह स्टार्ट किया गया है। एआई के अवसरों और चुनौतियों को भी रेखांकित किया गया है। खास तौर से उन नीतियों पर ध्यान केंद्रित करने की जरूरत है जिन्हें एआई आधारित प्रणालियों के विकास और प्रसार को सुनिश्चित करने के लिए बनाया जाना चाहिए।
एआई का बढ़ता दायरा, अब कुछ फैक्ट इसके बारे में। एआई शब्द की शुरुआत 1950 के दशक के आरंभ में हुई थी, लेकिन सूचना प्रौद्योगिकी और रोबोटिक्स में हाल की प्रकृति से सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के संगठनों में एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विकास और इस्तेमाल में काफी तीव्रता आई है। एआई में हाल की प्रगति उद्योग, सरकारों और समाज के लिए महत्वपूर्ण अवसर की संभावना प्रस्तुत करती है, याद रखिएगा, इसीलिए इसके प्रयोग का दायरा बढ़ा है। अवसर और उपयोग क्या क्या है एआई के? तो विभिन्न क्षेत्रों में एआई आधारित प्रणालियों के उपयोग के अनेक अवसर सामने आए हैं, याद रखिएगा। कौन कौन से हैं? विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग, चिकित्सा, स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा, कृषि, विपणन, बिक्री, वित्त, संचालन और आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन, सार्वजनिक सेवाओं की डिलीवरी तथा साइबर सुरक्षा जैसे क्षेत्र। तो इनको प्लीज याद करिएगा, इन सभी क्षेत्रों में अवसर है, याद रखिएगा। क्लियर है? अब देखिए शिक्षा के क्षेत्र में आई क्या है? शिक्षा के क्षेत्र में आई तो शिक्षा के क्षेत्र में आई बुद्धिमत्तापूर्ण गेम आधारित ज्ञान अर्जन का परिवेश, यानी गेम, यानी प्रत्येक जो सीखने वाली अभिवृत्ति है तो गेम के माध्यम से वह बच्चों के पास लेकर के आना। शिक्षण प्रणाली व्याख्या की <clears throat> तो हो गया, शिक्षण प्रणाली व्याख्या की प्रौद्योगिकियां मुहैया कराती है। लिहाजा इस क्षेत्र में इसका इस्तेमाल शिक्षकों की प्रभावशील और छात्रों की दिलचस्पी को बढ़ाने में इसका इस्तेमाल होगा। इसके अलावा शैक्षिक अनुसंधान को बढ़ाने में ये मददगार होंगे, याद रखिएगा। इसके अलावा पुस्तकालय प्रक्रियाओं और कर्मचारियों की नियुक्ति की जरूरतों, यानी कहीं ना कहीं यहां पर भी वो महत्वपूर्ण भूमिका, पुस्तकालय की प्रक्रिया में उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका सुनिश्चित हो सकेगी, याद रखिएगा। फिर इसके बाद शिक्षा पर एआई का इंपैक्ट या तीन तरह से प्रभाव डाल सकता है। अब देखिए शिक्षा पर तीन प्रकार से प्रभाव डाल सकता है। पहला, एआई समर्पित व्यक्तिकरण से छात्र विशेष के लिए ज्ञानार्जन प्रोफाइल तथा क्षमता, विद्यार्जन के तरीके और अनुभव पर आधारित परिवेश के विकास में सहायता मिल सकती है। Amazon Alexa, Google Home, Apple Siri और माइक्रोसॉफ्ट कोर्टाना जैसे स्मार्ट असिस्टेंट्स और संबंधित प्रौद्योगिकियों का इस्तेमाल छात्रों के लिए सहायक बन सकता है। इसका मतलब समझे, जैसे आप एलेक्सा भारत की राजधानी क्या है तो बता देगी भारत की राजधानी XYZ है। तो ये है, ये सारे क्या है, ये असिस्टेंस है। आप कोई भी जानकारी चाहते हैं आपको देंगे। ये है शिक्षा, यानी शिक्षा के बारे में अगर कोई भी चीज आप जानना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं आपको बेहतर ढंग से मतलब इसका इस्तेमाल करना सीखना पड़ेगा। तो एक बार आप लोग देखिए, मैं आप लोग इसको पढ़ते रहिए, बस 2 सेकंड में मैं इसको थोड़ा एक इश्यू टेक्नोलॉजिकल आ रहा है उसको ठीक कर लेता हूं, फिर आता हूं।
अब आप देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। बाकी की कहानी छोड़ दीजिए, केवल इतना याद कर लीजिए ये क्या है, स्मार्ट असिस्टेंस है, यानी आपके स्मार्ट सहायक है ये सब। तो अब ये शिक्षा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बस इतना ही आपको यूज करना है। अमेजॉन, एलेक्सा, गूगल, अब तो आप लोगों के सब पता ही पता होगा, याद रखिएगा। <clears throat> तो ये सबसे महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। कागजी कार्रवाई बार बार नहीं करनी पड़ेगी। बच्चे बार बार पूछे मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ, एक इंटरेस्टिंग होगा, बच्चों को लगेगा खेल। जैसे छोटा बच्चा एप्पल, स्पेलिंग एप्पल, तो वो APP वो स्टार्ट कर देगा। तो ये अच्छी चीज है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इंपैक्ट। अब उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। स्वास्थ्य के क्षेत्र में क्या इस्तेमाल होगा, तो विकासशील देशों में याद रखिएगा ग्रामीण और दूर दराज के इलाकों में चिकित्सा सेवा की पहुंच सीमित है। ऐसे में एआई अच्छे स्वास्थ्य और सेहत के लक्ष्य को हासिल करने में खास तौर से मदद कर सकते हैं। क्यों? हमारे देश में प्रति 1000 आबादी पर डॉक्टर का औसत सिर्फ 0.8 है। इस कारण भारतीय डॉक्टरों पर काफी बोझ है। यह डॉक्टरों का बोझ घटाने और याद रखिएगा उनकी बड़ी मदद कर सकता है, और इसलिए यह महत्वपूर्ण है, इसलिए स्वास्थ्य में इसका महत्वपूर्ण रोल है। कृषि क्षेत्र में एआई का उपयोग, तो हमारे देश में प्रति हेक्टेयर अनाज का उत्पादन चीन और ब्रिटेन की तुलना में तकरीबन आधा है। यानी ये एक हेक्टेयर में जितना चीन उत्पादन करता, ब्रिटेन करता, उसका हम आधा करते हैं। और जनसंख्या हमारी कितनी है, तो ऐसे में उत्पादन और जनसंख्या के रेशियो को और बेहतर ढंग से जो है संदर्भित करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कृषि क्षेत्र में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लाना पड़ेगा। आप जरा विचार करिए कि हमारे यहां खाद्य सुरक्षा लगभग ग्लोबल हंगर इंडेक्स बताती है लगभग 12 करोड़ के आसपास आदमी भारत में भूखों पेट सोते हैं। इतनी बड़ी आबादी की खाद्य सुरक्षा कैसे सुनिश्चित होगी, तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसके अलावा उत्पादन के अलावा कीटों और रोगों की वजह से उत्पादकता में काफी गिरावट, यानी कीटों और रोगों पर पकड़।
ऐसे में एआई आधारित प्रणालियां विपरीत पर्यावरणीय स्थितियों का अनुमान लगाने तथा समयबद्ध ढंग से फसल की बीमारियों के निदान और कीटों की पहचान करने के लिए संसाधनों के आवंटन में सहायक हो सकती हैं, जिससे कृषि पर विपत्ति का जोखिम घटेगा तथा शून्य और गरीबी और शून्य भूख सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल 2 के लक्ष्य को हासिल करने में मदद मिलेगी। यूनाइटेड नेशन के जीरो हंगर टारगेट यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के 17 लक्ष्यों में से लक्ष्य 2 भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आप प्राप्त कर सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया टॉपिक है। मैं पहले कह रहा हूं, योजना से आपका एक कॉन्सेप्ट बनेगा। आप हर एक टॉपिक के 3-3 पॉइंट निकाल लीजिए, इससे ज्यादा आपको निकालने की जरूरत है नहीं। 150 शब्द कुछ होता नहीं है। पर्यावरण के क्षेत्र में एआई का इस्तेमाल, एआई प्रणालियों का इस्तेमाल ऊर्जा और उपयोगिता की मांग का अनुमान लगाने के लिए भी किया जा सकता है। इससे साफ पानी और स्वच्छता तथा किफायती स्वच्छ ऊर्जा की एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को प्राप्त करने में मदद मिलेगी। यानी पर्यावरण का जो हम सतत विकास यूनाइटेड नेशन का लक्ष्य है उसको भी प्राप्त कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं अब भारत में एआई के इस्तेमाल को बल देने वाले कारक कौन कौन से, फैक्टर कौन कौन से, तो आप देख सकते हैं कि भारत $0.24 प्रति जीबी डाटा का सबसे कम, मतलब इतना सबसे कम कीमत वाले देशों में से एक है। यानी हमारे यहां पर ब्रॉडबैंड की कीमत बहुत कम है। हमारे देश में डाटा की औसत रफ्तार भी 6 MB प्रति सेकंड है, अच्छी है। ये कारक भारत में एआई टेक्नोलॉजी को अपनाए जाने की संभावनाओं को पूरी तरह से मतलब समर्थित करते हैं, उसके लिए आशा उत्पन्न करते हैं, उम्मीद जगाते हैं। अब देखिए कुछ सफल प्रयोग, एग्जाम्पल देखिए कितना बढ़िया निकल कर गया। कुछ सफल प्रयोग कौन कौन से हैं, तो तमिलनाडु ई शासन एजेंसी ने तमिलनाडु राज्य में अन्ना विश्वविद्यालय के साथ मिलकर अनिल नामक एक तमिल स्मार्ट असिस्टेंट शुरू किया है। अब आप देख लीजिए अनिल, अब ये प्रीलिम्स में अब आप देखिए ई शासन, अभी आपने गवर्नेंस पढ़ा था ना, गवर्नेंस पढ़ा था कि नहीं प्रश्न पत्र 2 में, ई गवर्नेंस। तो अब अगर ये उदाहरण तमिलनाडु ई शासन एजेंसी वहां वाले प्रश्न में ई गवर्नेंस वाले में डाले तो क्या नंबर नहीं मिलेगा? आप विचार करिए। यह प्राकृतिक भाषा processing NLP natural language processing आधारित स्मार्ट असिस्टेंट अनेक प्रमुख सरकारी सेवाओं के लिए ऑनलाइन अर्जी देने में नागरिकों को निर्देशन मुहैया कराता है। तमिल, अब आप देख सकते हैं अनेक प्रमुख सरकारी सेवाओं के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन में नागरिकों की मदद करता है। ई गवर्नेंस हुआ कि नहीं?
तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में एआई आधारित कृषि कीट और रोग पहचान प्रणाली भी शुरू करी है। देख लीजिए, एग्रीकल्चर में भी आ गया तमिलनाडु का मॉडल। इस प्रणाली को मोबाइल ऐप के जरिए 5 लाख से ज्यादा किसान परिवारों को मुहैया कराया गया। तो आप देख सकते हैं तमिलनाडु मॉडल, भारत में एआई के इस्तेमाल का तमिलनाडु मॉडल याद रखिएगा, ये आपका देख सकते हैं। फिर इसके बाद तमिलनाडु सरकार चेहरे की पहचान का उपयोग कर हाजिरी दर्ज करने के लिए भी एआई का अभिनव इस्तेमाल कर रही, यानी फेस रिकॉग्निशन भी किया जा रहा है। स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में डॉक्टरों की सहायता करने और देश के दूर दराज के इलाकों तक उनकी पहुंच बढ़ाने के लिए एआई का उपयोग किया जा रहा है। सीटी स्कैन से दिमाग में आंतरिक रक्त स्राव का पता लगाने के लिए रेडियोग्राफिक निदान जैसे एआई आधारित समाधान भी शामिल है, यह आप याद रखिएगा। ये तो हो गई संभावनाएं। थोड़ा सर्दी हो गई है, ठीक है बच्चों। तो चुनौतियां और सीमाएं क्या हैं इसकी? तो सबसे पहले सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों के संगठनों में एआई के सफल उपयोग के रास्ते में कई सीमाएं हैं। आइए देख लेते हैं। पहला है स्पष्टता का अभाव है, यानी टेक्नोलॉजी है तो अब टेक्नोलॉजी पर स्पष्टता का अभाव है। क्या है यह प्रणाली, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किसी खास फैसले, वर्गीकरण और अनुमान के पीछे के तर्क के बारे में पारदर्शी रूप से नहीं बताती। एक प्रकार से एल्गोरिदम है, आंकड़ा मतलब अनुमान लगा लेती है। यह इसकी सबसे बड़ी कमी, स्पष्टता नहीं है, नहीं एकदम क्लियर आपको डाटा नहीं दे पाएगी। संदर्भ के प्रति जागरूकता और सीखने की क्षमता का अभाव है, यानी कि अब क्योंकि मानव तो है नहीं, तो जब मानव नहीं है तो जागरूक और सीखेगी कैसे? तो मशीन है, चल पड़ी है, जो उसमें फीड है वही बोलेगी। मानव के विपरीत एआई आधारित प्रणालियां अपने परिवेश से सीख नहीं सकती। जैसे मानो क्या बारिश आई तो छुप गया, ये नहीं, बारिश में ही भाई साहब खड़े रहेंगे। इस वजह से कुछ खास तरह के क्षेत्रों में एआई का सीमित उपयोग ही किया जा सकता है। मानवीकरण का अभाव, सॉरी मानकीकरण का अभाव, यानी स्मार्ट सहायता उपक्रम उत्पादों के लिए मॉड्यूल, व्यापक तौर पर उपलब्ध क्लाउड लाइब्रेरियों में एआई आधारित वैसी प्रणालियों को समाहित किया जा रहा है। एआई के विभिन्न अवयवों से मिले नतीजे भी अलग अलग डाटा और भिन्न परिस्थितियों पर आधारित होंगे। इनके निष्कर्षों को सुसंगत सुसंगत ढंग से समन्वित कैसे किया जाए, यह भी एक मुद्दा है। इसके अलावा संगठनों को यह सुनिश्चित करने की चुनौती का सामना भी करना पड़ता है। क्या सामना करना पड़ता है? कि एआई और मानव मिलकर सफलतापूर्वक काम कर सकेंगे। नौकरियों को नुकसान है तो बताने की आवश्यकता नहीं है, यानी ऑटोमेशन जैसे जैसे बढ़ेगा, हमने पहले ही बात किया, स्वचालित यंत्र बढ़ेंगे तो मानव को रोजगार से कहीं ना कहीं जाना पड़ेगा। जैसे अगर आप देखें ऑटोमोबाइल सेक्टर, तो ऑटोमोबाइल सेक्टर में ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अच्छा इस्तेमाल हुआ, जिसके कारण से बहुत बड़े स्तर पर श्रमिकों की छंटनी हुई है। तो ये तो हम लोगों ने पहले ही बातचीत कर लिया था। क्षमता का अभाव तथा कामगारों में कौशल विकास की आवश्यकता, यानी कि कहीं ना कहीं एआई प्रणाली के लिए भारत की जो श्रम शक्ति है, तो भारत की श्रम शक्ति अभी कौशल युक्त नहीं है। ऐसे में उनके कौशल को विकसित करना है, उन्हें प्रशिक्षित करना है, जिससे उपलब्ध तकनीक का बेहतर फायदा उनके माध्यम से, यानी कौशल युक्त श्रमिकों के माध्यम से उठाया जा सके। विश्वास का अभाव और बदलाव का प्रतिरोध, यानी इसके उपयोग को लेकर कामगारों और हितधारकों में विश्वास कायम कर उनके प्रतिरोध से निपटना एक बड़ी चुनौती है। याद रखिएगा, यानी कोई कंपनी लगाना चाहती है, उसमें जो श्रमिक काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं भारत में श्रमिक संगठन है, तो वो सारी बातें हैं, विश्वास का अभाव और बदलाव का प्रतिरोध। क्लियर है। एआई में नैतिकता, तो स्वाभाविक है मशीन है तो मशीन में नैतिकता अपने आप आई, अपने आप आएगी। महात्मा गांधी ने कहा था, उनका एक स्टेटमेंट है कि प्रौद्योगिकी मानव शक्ति को विस्थापित नहीं कर सकती, प्रौद्योगिकी मानव शक्ति को विस्थापित नहीं कर सकती। अब आप देखिए, यानी एआई में नैतिकता, अगर मानव शक्ति को विस्थापित कर दिया तो स्वाभाविक है नैतिकता। तो आइए एआई में लोक नीति से जुड़ी 6 प्रमुख चुनौतियां, प्लीज इसको एथिक्स में आप इस्तेमाल करिएगा। निजता और डाटा संरक्षण, यानी अगर सब मशीन के पास रहेगा तो आपकी निजता, मानवीय और पर्यावरणीय मूल्य, पारदर्शिता और ऑडिटिंग, डिजिटल विभाजन और डाटा की कमी, निष्पक्षता और न्याय संगतता, जवाबदेही और कानूनी मसले। यानी कि लोक नीति से जुड़ी 6, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यानी कंप्यूटेशन, निजता और डाटा संरक्षण, यानी किस प्रकार से लोगों की निजता सुरक्षित रहेगी, डाटा का संरक्षण किया जाएगा, अगर इसका इस्तेमाल होता है तो इसके मानवीय और पर्यावरणीय मूल्य क्या होंगे, पारदर्शिता और ऑडिटिंग, यानी इनकी ऑडिटिंग कैसे की जाएगी, ये सारे मुद्दे हैं।
तो डिजिटल विभाजन यानी कि जो मैंने बताया अमीर और गरीब, यानी एक ऐसा वर्ग है जो डिजिटली साक्षर है, एक ऐसा वर्ग है जो डिजिटली निरीक्षर है, तो क्या समावेशी विकास आएगा? ये सिंपल सा है। निष्पक्षता और न्याय संगतता, क्या इसमें निष्पक्षता और न्याय संगतता का माहौल है? और इसके कई जवाबदेही और कानूनी मसले होंगे कि अगर मान लीजिए एआई, क्योंकि उसमें अपने परिवेश के प्रति संवेदना नहीं है तो हो सकता है वो नुकसान पहुंचाए, तो उसमें किसकी जवाबदेही होगी। और कानूनी मसले, जैसे आप हॉलीवुड की फिल्में देखते हैं, मशीन अनियंत्रित हो जाती है। अब देखिए एआई में नैतिकता के दो पहलू, निजता और डाटा संरक्षण और मानवीय और पर्यावरणीय मूल्य। तो ये दोनों पॉइंट आप याद करिएगा। निजता और डाटा संरक्षण, एआई प्रणालियों के इस्तेमाल में निजता की चिंता संभवतः सबसे बड़ी है। यूजर की संवेदनशील और अत्यंत सूक्ष्म जानकारियों के भंडारण और समूचे एआई नेटवर्क में उन्हें शेयर किए जाने का खतरा बना रहेगा। इसका मतलब कृत्रिम बुद्धि और नैतिकता, ये एथिक्स में भी प्रश्न बन सकता है, कृत्रिम बुद्धि और नैतिकता आप नोट कर लीजिएगा। जैसे जानकारियों में किसी खास दिन व्यक्ति की मौजूदगी के स्थान के बारे में सूचना, खरीदारी की प्राथमिकताएं, और पता चला उसका क्रिमिनल इस्तेमाल हो जाए, तो यह है निजता और डाटा संरक्षण। दूसरा है मानवीय और पर्यावरणीय मूल्य, नैतिकता के मुद्दे हैं, दोनों याद रखिएगा। तकनीक और नैतिकता पर अगर प्रश्न आ जाए, यानी अगर जीएस पेपर 4 में, मैं यहां पे बता दूं आप लोगों को, जीएस पेपर 4 में अगर तकनीक और नैतिकता पर अगर प्रश्न आ जाए तो आपके पास देख सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर के दो पॉइंट है नैतिकता के, निजता और डाटा संरक्षण, मानवीय और पर्यावरणीय मूल्य। यानी एआई प्रणाली को मानवीय मूल्यों के अनुकूल होना चाहिए। नीति निर्माताओं को सवाल उठाना चाहिए कि क्या एआई प्रणाली सम्मान, गौरव, दया, करुणा और समानता जैसे मानवीय मूल्यों के प्रति संवेदनशील है? अगर नहीं है तो स्वाभाविक है मशीन नुकसान पहुंचा देगी। ठीक है, तो ये सिंपल सी बात है, ये सब मुद्दे हैं। पारदर्शिता और ऑडिट, ये क्या मुद्दा है भाई, आइए देखें। भविष्य में कई एआई आधारित प्रणालियां वित्त, शिक्षा, स्वास्थ्य सेवा जैसे क्षेत्रों में मानव के साथ संवाद कर सकती हैं, यानी इनकी भूमिका सुनिश्चित होगी। अतः टेक्नोलॉजी जो प्रोवाइडर है, प्रौद्योगिकी देने वाला है, को निर्णय करने की प्रक्रिया को यूजर जो यूज करने वाला उसके सामने स्पष्ट करना चाहिए, ताकि एआई प्रणाली सिर्फ ब्लैक बॉक्स बनकर ना रह जाए। यानी कि जो यूज कर रहे हैं यूजर, उनको सभी प्रकार की जानकारियां दी जाएं, कोई चीज छुपाई ना जाए।
एआई प्रणालियों को अपनी वैधानिक जरूरतों को पूरा करने तथा अपने पिछले निर्णयों से सीख लेने के लिए अपने फैसलों की ऑडिट मुहैया करानी चाहिए, आप देख सकते हैं। इसके अलावा जटिल विभाजन और डाटा की कमी क्या है, तो समूची एआई क्रांति की बुनियाद में तो डाटा ही आप सबको पता है, इसलिए इस क्रांति में कुछ समाजों के पीछे छूट जाने का जोखिम भी मौजूद है। याद रखें, इस अवरोध का सबसे ज्यादा फायदा वे देश और सरकारें उठा सकती है जिनके पास अच्छी गुणवत्ता वाला डाटा है। तो ये भी है, यानी जो सशक्त है लाभ उन्हीं का होगा, यही यहां कहा जा रहा है। निष्पक्षता और न्याय संगतता, ये क्या है? एआई प्रणालियों के लिए निष्पक्षता और न्याय संगतता आवश्यक है। एआई समाज में व्यवस्था और अधिक्रम को बिगाड़कर नई सामाजिक संरचना का निर्माण कर सकती है। कैसे भाई? नेचुरल है, जो कौशल युक्त है, जो अब ये तो एकदम अत्यधिक मजबूत टेक्नोलॉजी है ना, जो कौशल युक्त है इससे बहुत लाभ कमा लेंगे। तो समाज में एक ऐसा वर्ग आ जाएगा जो अब बहुत अमीर हो जाएगा, अनेकों प्रकार की सुविधाओं से लैस, मशीनों से लैस, और एक बिल्कुल वही रहेगा जैसे वो अभी तक चला रहा है परंपरागत मानव। इससे सामाजिक ताना बाना नष्ट होने के साथ ही समाज की संरचना में निचले स्तर के लोगों के खिलाफ देख लीजिए शोषण और अनुचित बर्ताव का खतरा पैदा हो सकता है। यानी समावेशी विकास के लिए भी ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि चुनौती है। जवाबदेही और कानूनी मसले। अंतिम बात, एआई के बिना मानव निर्मित कोई भी प्रणाली सिर्फ किसी संचालक के नियंत्रण में एक मशीन है, लेकिन एक बार मशीन को एआई से लैस कर दिया गया और वह स्वतंत्र तौर पर फैसले करने लगी <laughs> तो जवाबदेही के सवाल का जवाब देना बहुत मुश्किल हो जाता है। यानी जैसे हॉलीवुड की फिल्मों में मशीनें अनियंत्रित हो जाती, मैंने अभी आपको बताया। अब दुरुपयोग से बचाव, यह भी एक अच्छा पॉइंट है कि दुरुपयोग से कैसे बचा जाए। तो आप देख सकते हैं दुरुपयोग से बचाव का सवाल सभी 6 सवालों में सबसे ज्यादा मुश्किल है। यानी मिसाल के तौर पर इंटरनेट के दुनिया भर में प्रसार से अरबों व्यक्तियों को लाभ हुआ है, लेकिन इसके साथ साइबर अपराध, मैलवेयर, वायरस और हिंसक ऑनलाइन गेमों की लहर भी आई है। स्वतंत्र एआई प्रणालियों की डिजाइनिंग ऐसी होनी चाहिए कि उनका दुरुपयोग ना किया जा सके, यही बात यहां पर की गई है। अब छोटे छोटे टॉपिक है, अगला टॉपिक है यानी न्यू टॉपिक। देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में बहुत कुछ उसको आप छोटा कर लीजिएगा। अब ये न्यू टॉपिक फिर यानी अगला आ गया, दृष्टि दिव्यांग जनों के लिए शिक्षा और टेक्नोलॉजी, यानी कि जो दृष्टि दिव्यांग मतलब कि जिनके पास आंखें नहीं है। <clears throat> याद रखिएगा। अब यहां पर क्या है, याद रखिएगा, तो सिंपल है, इसमें बस एक ही चीज ध्यान में रखना है देश को दृष्टि दिव्यांगजन और देखने में सक्षम बच्चों को समान गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान के लिए अभी लंबा सफर तय करना बाकी है, याद रखिएगा। तो बस इतना ही इसके बारे में जानिएगा, चूंकि हर टॉपिक महत्वपूर्ण नहीं है, वैसे तो महत्वपूर्ण है, लिखा गया है, स्वाभाविक है, लेकिन हम इसको स्किप करेंगे। We follow skip method for this topic, यानी कि स्वाभाविक है, इसको हमें लेने की आवश्यकता नहीं है, उतना ज्यादा हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं। बस इतना है कि दृष्टि दिव्यांग जन, इन्हें भी मुख्य धारा में लाना है तो भी बहुत काम करने की आवश्यकता है। यह भी कमजोर और वंचित समूहों के लिए अच्छी शिक्षा, यह भी न्यू टॉपिक है, लेकिन यहां पर भी क्योंकि अंदर बहुत कुछ ऐसा नहीं है तो we will also follow the skip method for this topic. इसमें भी बहुत ज्यादा अपने काम का नहीं है, यानी बेवजह में इस पर समय गुजारने से अच्छा जो अच्छा था वो मैंने आपको करा दिया। उच्च शिक्षा में वैश्विक तालमेल, आइए देखें इस टॉपिक में, यानी उच्च शिक्षा में वैश्विक तालमेल। तो अब आप देख सकते हैं कुछ इसके महत्वपूर्ण। उच्च शिक्षा आसानी से उपलब्ध होने वाली, पक्षपात रहित और जेब पर भारी नहीं पड़ने वाली उच्च शिक्षा के बारे में जब भी बात होगी तो गुणवत्ता, प्रासंगिकता और रोजगार देने की क्षमता की आवश्यकता उसमें जरूर शामिल है। यानी तीन चीजें, अगर उच्च शिक्षा पर बात होगी तो भैया उसकी गुणवत्ता अगर आप दे रहे हैं तो उसकी रेलिवेंसी क्या, नौकरी मिलेगी कि नहीं, यानी रोजगार वाली शिक्षा, उच्च शिक्षा, रोजगार वाली शिक्षा। और वैश्विक तालमेल का मतलब होता है कि अब ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड हो चुका है, धीरे धीरे भारत और उसका पूरा सिस्टम ग्लोबल वैल्यू चेन का हिस्सा हो रहा है। यानी ग्लोबल वैल्यू चेन का मतलब होता है वस्तु एवं सेवाओं का जो वैश्विक श्रृंखला है उसमें एक बड़ा भागीदार। तो वैसी परिस्थिति में उस बड़े भागीदार से, याद रखिएगा, वैसी परिस्थिति में उस बड़े भागीदार से बचाने के लिए, मतलब उस बड़े भागीदार में मुख्य भूमिका निभाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो स्वाभाविक है कहीं ना कहीं हमें उच्च शिक्षा और गुणवत्ता और रोजगार पर बातचीत करनी होगी। आइए देखें और क्या क्या इसमें है। भारत का 2024-25 तक 5 ट्रिलियन यानी 5 लाख करोड़ डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का लक्ष्य है, इसलिए गुणवत्ता, श्रेष्ठता, नवाचार और लगातार उन्नयन की जरूरत है। भारत की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मसौदे में 2035 तक प्रीलिम्स, याद रखिएगा क्या है प्रीलिम्स, उच्च शिक्षा में सकल पंजीकरण अनुपात बढ़ाकर कम से कम 50% करने का लक्ष्य है। फिलहाल सकल पंजीकरण अनुपात केवल 26.3% है। तो इसके लिए याद रखिएगा हमें क्या करना पड़ेगा, कहीं न कहीं बेहतर ढंग से हमें वैश्विक तालमेल करना पड़ेगा। उच्च शिक्षा भारत के लिए अहम चुनौतियां, बहुत महत्वपूर्ण है ये, याद रखिएगा। क्या है, भारतीय विश्वविद्यालयों में देख सकते हैं चुनौतियां क्या है। तो भारतीय विश्वविद्यालय में वैज्ञानिक अनुसंधान का स्तर गिरता जा रहा है, क्योंकि विज्ञान में करियर उतना आकर्षक नहीं है जितना कि वह कारोबार, स्वयं व्यवसाय, इंजीनियरिंग या प्रशासन में है, और विश्वविद्यालय उपभोक्ता उन्मुखी होते जा रहे हैं। समालोचनात्मक टिप्पणी कीजिए, पेपर 3 2011 में आया था। यानी कि उच्च शिक्षा में वैज्ञानिक अनुसंधान गिरता जा रहा है और अब विज्ञान का करियर उतना अच्छा नहीं है बनिस्बत की अन्य सेवाओं के। अब आप देखिए ऐसे प्रश्न आते हैं। अब मुझे आप बताइए क्या ऐसे प्रश्न, एक बार इसको आप पढ़ लीजिए, मैं एक मिनट के लिए यहां खड़ा हूं जिससे आप उसके अंदर और गहराई के साथ प्रवेश कर सकें और उसे समझ सकें। ठीक है, तो आप देख सकते हैं, यानी अब आप विचार करिए प्रश्न कैसे आते हैं। अब इन प्रश्नों के लिए आप मुझे बताइए क्या विज्ञान की कोचिंग या आप विज्ञान पढ़ करके आप इसको कर पाएंगे? यानी ऐसे ही धीरे धीरे, और सारे पॉइंटों की आवश्यकता नहीं, इसीलिए तो भाई यूपीएससी में 50% पाने वाला पहली रैंक लगा ले रहा है। लेकिन हमारी आदत hindi medium में थोड़ी सी कम, हम पूरा कंटेंट ढूंढते, पूरा विज्ञान हो जाए, पूरा भूगोल हो जाए। जी नहीं, आप बस काम का द हिंदू, योजना, कुरुक्षेत्रा, विज्ञान प्रगति, ये सारी चीजें, और इसके अलावा अपना ऑप्शनल इथिक्स और ऐसे, इनको मजबूत करिए। बाकी तो आप कितना भी पढ़ेंगे ट्रेडिशनल, तो ऐसा नहीं कि आप बहुत अच्छा लिख ले जाएंगे, कोई बहुत कम लिख ले जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं। तो थोड़ा पढ़ाई का सिस्टम अलग बनाइए। उच्च शिक्षा में प्रवेश लेने वाले 64.4% लोगों की जरूरतें निजी कॉलेजों से ही पूरी होती हैं। अब आप देख लीजिएगा, बाप रे बाप, निजी सरकारी की हालत बदतर है, जिसका मतलब है केवल 22% सरकारी कॉलेज छात्रों की ऐसी बहुत बड़ी तादाद को शिक्षा दे रहे हैं जो निजी उच्च शिक्षण संस्थानों में उच्च शिक्षा का खर्च नहीं वहन कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं, यानी कि और अब आप देखिए गैप आएगा कि नहीं आएगा।
देश में कॉलेज का घनत्व प्रति 100,000 योग्य लोगों में 28 है। बिहार में जहां घनत्व केवल 7 है, वहीं कर्नाटक में 53 है। अब देखिए कॉलेज का घनत्व यानी प्रति 1000 योग्य लोगों में से जो कॉलेज जा सकते हैं 28 है। देश में कॉलेज का घनत्व प्रति 100,000 योग्य लोगों में से 28 है। बिहार में जहां घनत्व केवल 7 है, वहीं कर्नाटक में 53 है। आप देख सकते हैं कॉलेज का घनत्व का रेशियो कितना कमजोर है। अब इस पृष्ठभूमि में अब आपने कमियां पढ़ ली उच्च शिक्षा की, तो उच्च शिक्षा में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए भारत द्वारा उठाए गए कदम क्या है? उच्च शिक्षा में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए भारत द्वारा उठाए गए कदम। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2019 के मसौदे में शीर्ष 200 वैश्विक विश्वविद्यालयों को भारत में अपने विदेशी शाखा परिसर स्थापित करने के लिए न्योता देने का प्रस्ताव है। तो ये अच्छा है, ऑक्सफोर्ड आए और अपनी एक कोई ब्रांच खोले। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने 5 वर्ष की कार्य योजना EQIP education quality upgradation and inclusion programme तैयार किया। बेटा अब यह भी पूछ लेगा प्रीलिम्स EQIP क्या है, तो इसको याद रखेगा उच्च शिक्षा के लिए। हाल ही में नीति आयोग ने भी किया है, विदेशी छात्रों की आमद बढ़ाने के उद्देश्य से बेंगलुरु, हैदराबाद, अहमदाबाद, पुणे, चंडीगढ़ और सिक्किम के हिस्सों में विशेष आर्थिक क्षेत्रों स्पेशल इकोनॉमिक जोन की ही तर्ज पर विशिष्ट शिक्षा क्षेत्र स्पेशल एजुकेशन जोन विकसित करने की सिफारिश की है। गजब, ये कॉन्सेप्ट गजब का है, स्पेशल एजुकेशन जोन याद रखेगा, स्पेशल सेज की तर्ज पर, इकोनॉमिक जोन की तर्ज पर एजुकेशन जोन की बातचीत की है। याद रखिएगा कहां कहां, बेंगलुरु में, हैदराबाद में, अहमदाबाद में, पुणे, चंडीगढ़ और सिक्किम में। नीति आयोग और कई अन्य संस्थाओं ने उच्च शिक्षण पर नीतिगत दस्तावेज तैयार किए हैं, जिनमें उच्च शिक्षा में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की जरूरत पर बल दिया गया। अब आप देखिए कितना बढ़िया, भारत में उच्च शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ाने पर अगर कभी भी आपसे कोई प्रश्न पूछे तो आप इन पहलुओं को अगर लिखेंगे तो स्वाभाविक है आपको बेहतर मार्क्स मिलेगा। अब इसके बाद एक गहरी साझेदारी का अवसर क्या है, आइए देखें। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा ऑस्ट्रेलिया का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात उद्योग, यानी कि शिक्षा में सबसे बड़ा निर्यातक ऑस्ट्रेलिया है, यानी गुणवत्तापरक शिक्षा याद रखेगा। ऑस्ट्रेलिया में पढ़ने वाले भारतीय छात्रों की संख्या 2014 के बाद से 71% बढ़ गई है। ऑस्ट्रेलिया और भारत के विश्वविद्यालय संयुक्त पाठ्यक्रम, ऐसे में इन दोनों को संयुक्त पाठ्यक्रम तैयार करने चाहिए और वैकल्पिक कारोबारी मॉडल को अपनाना चाहिए, याद रखेगा। इसके अलावा अंग्रेजी भाषा के शिक्षण एवं प्रशिक्षण, अनुभव के आधार पर सीखने के लिए तकनीक के प्रयोग एवं शिक्षकों को प्रशिक्षित करने के क्षेत्र में क्षमता निर्माण का प्रयास किया जा सकता है, क्योंकि इन क्षेत्रों में ऑस्ट्रेलिया काफी मजबूत है। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के साथ शोध रिसर्च जो भागीदारी है वो भी बढ़ाई जा सकती है, जिससे जल, बुनियादी ढांचे, गरीबी उन्मूलन, सुरक्षा, स्वास्थ्य एवं प्रशासन के क्षेत्र में खास समस्याओं का समाधान किया जा सके। साझेदारी उन क्षेत्रों में भी हो सकती है जहां ऑस्ट्रेलिया को बढ़त हासिल है और भारत को जरूरत है, मसलन खनन सुरक्षा, जैव अभियांत्रिकी, सिग्नल प्रोसेसिंग, स्वास्थ्य व्यवस्थाएं, कृत्रिम मेधा, साइबर सुरक्षा और जलवायु परिवर्तन। निष्कर्ष, भारत में शैक्षिक संपर्क दोनों साझेदार देशों को फायदा पहुंचाने वाली सच्ची साझेदारी होनी चाहिए, यानी कहीं न कहीं दोनों परस्पर बेहतर ढंग से कोऑपरेट करें, इस उम्मीद से कि हमें भी फायदा होगा उन्हें भी फायदा होगा। जो विभिन्न नीतिगत संवादों, संस्थागत साझेदारी, शोध साझेदारी, क्षमता निर्माण के कार्यक्रमों और छात्रों के पंजीकरण पर आधारित हो। ठीक है ना। अब इसके बाद अंतिम टॉपिक है शिक्षा के क्षेत्र में प्रमुख पहलें। क्या है शिक्षा के क्षेत्र में प्रमुख पहलें, आप देख सकते हैं। आइए देखते हैं। तो स्कूली शिक्षा में मुख्य सुधार क्या क्या हुआ है, तो आप देख सकते हैं निष्ठा। अब देखिए प्रीलिम्स का आ रहा है, प्रीलिम्स क्या है, प्रीलिम्स निष्ठा फुल फॉर्म क्या है, एन से नेशनल, आई से initiative for school heads and teachers holistic advancement. तो निष्ठा याद रखिएगा। उद्देश्य क्या है, लगभग 42 लाख शिक्षकों और स्कूल के प्रमुखों, राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद SERT और जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्था DIET के और क्लस्टर संसाधन समन्वय की क्षमता का निर्माण करना, याद रखिएगा। तो निष्ठा क्या है आप देख सकते हैं प्रीलिम्स में। फिर इसके बाद ध्रुव क्या है, प्रधानमंत्री नवाचार शिक्षण कार्यक्रम, तभी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ ही लिया था, आप एक बार देख लीजिएगा। फिर सगुन क्या है, अब देश में स्कूलों, उनकी गुणवत्ता, शिक्षकों और शिक्षा से जुड़ी योजनाओं की तमाम जानकारी एक क्लिक पर उपलब्ध होगी। सरकार ने इसके लिए वेब पोर्टल बनाया है और यही इसका नाम है सगुन, याद रखेगा। इसके तहत 15 लाख स्कूलों और उनके शिक्षकों और छात्रों को इससे जोड़ा गया है और इससे स्कूलों की निगरानी बढ़ेगी और उनकी गुणवत्ता में सुधार होगा। इसके अलावा शिक्षा प्लस के लिए एकीकृत जिला शिक्षा सूचना प्रणाली UDISE plus का शुभारंभ किया गया है। UDISE plus, तो अब यह भी है, यानी देश के सभी स्कूलों से गुणवत्ता, विश्वसनीयता और समय पर जानकारी की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए संशोधित यूडाइस आरंभ किया गया। अब ये पूछ सकता है यूडाइस क्या है। यूडाइस एक प्रकार का मैपिंग पोर्टल है जो मैप करता है, जो 15 लाख से अधिक स्कूलों के स्थान के साथ साथ उनकी कुछ प्रमुख विशेषताओं के बारे में भी जानकारी देता है। डेटा एनालिटिक्स पोर्टल स्कूल की सकल स्थिति के बारे में जानकारी देता है, तो आप देख सकते हैं। इसके अलावा दीक्षा नॉलेज शेयरिंग के लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर 2 याद रखिएगा, तो दीक्षा है ये नॉलेज शेयरिंग के लिए डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर। यह भी प्रीलिम्स 2017 में शिक्षकों को डिजिटल मंच प्रदान करने और उन्हें खुद को प्रशिक्षित करने और शिक्षक समुदाय से जुड़ने का अवसर देने के लिए दीक्षा पोर्टल शुरू किया गया है। यह महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा, इतना ही। इसके अलावा ओडीबी ऑपरेशन डिजिटल बोर्ड क्या है, इसका उद्देश्य मार्च 2023 तक डेट याद करिएगा, प्रत्येक माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक विद्यालयों में प्रति स्कूल 2 स्मार्ट क्लासरूम उपलब्ध कराना है, यह महत्वपूर्ण है। यह हो गया स्कूली शिक्षा में मुख्य सुधार। अब आते हैं उच्च शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य सुधार, फैक्ट सारे याद कर लेते हैं। इक्विप, अभी हम लोगों ने पढ़ा EQUIP, education quality upgradation and inclusion programme, यानी ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया, भारत को बदलना है के लिए केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन लाने की दिशा में यह बड़ा कदम उठाया है। क्या है इक्विप? 5 वर्षों 2019 से 24 के दौरान भारत की उच्च शिक्षा तंत्र में युक्तिपूर्ण प्रयासों को लागू करके परिवर्तन लाने के उद्देश्य से बनाया गया है, यानी education quality upgradation and inclusion programme EQUIP, बस आप इतना याद रखिएगा उच्च शिक्षा के लिए। इसके अलावा इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस, ये क्या है? सार्वजनिक क्षेत्र के 10 संस्थानों और निजी क्षेत्र के 10 संस्थानों को II घोषित किया जाने की, यानी इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस IE होगा, इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस घोषित किए जाने की योजना है, जो बहुत मतलब एमिनेंस मतलब प्रसिद्ध, खास, बेहतर, बहुत अच्छे। इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस स्कीम का उद्देश्य भारत में 20 विश्व स्तरीय संस्थानों का विकास करना जो भारत को विश्व पटल पर ला सके। प्रत्येक सार्वजनिक संस्थान को 5 वर्षों के दौरान कुल 1000 करोड़ रुपए प्रदान किए जाएंगे। इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस उच्च शिक्षा। अगला है स्वयं प्रभा, क्या है? DTH direct to home शैक्षिक चैनल है। यह व्यापक पहुंच और न्यूनतम लागत के साथ भारत के छात्रों में पैठ बनाने के लिए 24x7 आधार पर 32 DTH चैनलों के माध्यम से उच्च गुणवत्ता वाले शैक्षिक कार्यक्रमों को प्रसारित करने का प्रोजेक्ट है, देख सकते हैं। तो ये पूरा आपका कंप्लीट होता है। आज का टॉपिक हमने विस्तार से किया है, याद रखिएगा हमने क्या किया है, विस्तार से पूरा कंप्लीट किया है। आप एजुकेशन पर इसको बहुत अच्छे से करिएगा। ये जीएस में हमने कनेक्ट किया, निबंध में हर वर्ष शिक्षा पे आता है, मैंने बताया नहीं बहुत, यानी क्या सर्वसाधारण के शिक्षण के द्वारा समतावादी समाज संभव है, हमारी यानी कक्षा की प्रासंगिकता। तो कक्षा की प्रासंगिकता कैसे हो पाएगी जब हम कक्षा को समावेशी आधार पर, टेक्नोलॉजी के आधार पर लेकर के चलेंगे, आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी के आधार पर लेकर के चलेंगे, वैश्विक आवश्यकताओं के हिसाब से लेकर के चलेंगे। तो आप देख सकते हैं जो भी टॉपिक आपने पढ़े हैं, जो भी टॉपिक आपने पढ़े हैं आप उसका मल्टी डायमेंशनल यूज करिएगा। एक बार मैं सरसरी निगाह से बता देता हूं कि मल्टी डायमेंशनल यूज का मतलब क्या है कि जैसे आप यूज कैसे करेंगे, तो स्वाभाविक है यूज आपको कैसे करना है, तो यूज ऐसे करेंगे कि जैसे शिक्षा, अब शिक्षा, स्कूली शिक्षा, उच्च शिक्षा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आपने बहुत कुछ पढ़ा, आपने मतलब अंतरिक्ष के बारे में पढ़ा, उसका एजुकेशन पर, उसका एग्रीकल्चर पर, यानी आपने बहुत कुछ पढ़ा। आपने उपराष्ट्रपति का व्याख्यान सुना कि विज्ञान को लेकर के कैसे विकास के विज्ञान में क्या भूमिका है, प्रधानमंत्री के विचारों को सुना विकास में विज्ञान की क्या भूमिका है। तो हमने एक बड़ा एस्पेक्ट यहां पर तय किया है। तो ऐसे में यानी आप देखिए, आप जैसे जीएस हमारे लिए पेपर 1 2 3 4 है, तो हमें उसको प्रत्येक जगह पे कनेक्ट करने की कला विकसित करनी होगी कि यानी अगर भारतीय समाज में पिछड़ापन है, याद रखिएगा, तो हमें कहीं न कहीं पिछड़ापन के एक बड़े कारण के रूप में शिक्षा में नवाचार को लेकर के चलना पड़ेगा। पेपर 2 अगर सामाजिक न्याय है, तो सामाजिक न्याय की स्थापना में जब तक हम, याद रखिएगा, सरकारी स्कूलों, निजी स्कूलों, इनके मध्य के अंतर को तकनीक के स्तर पर नहीं पाटेंगे तो एक समस्या बनी रहेगी, सामाजिक न्याय नहीं मिल पाएगा। शिक्षा, स्वास्थ्य, मानव संसाधन, यानी कि शिक्षा और मानव संसाधन, जो हमारी शिक्षा अगर उसमें नवाचार नहीं होगा तो मानव संसाधन हमारा क्या रहेगा, अर्धकुशल, अकुशल रहेगा। तो जो वैश्विक स्तर पर अवसर उपलब्ध हो रहे हैं, ग्लोबल वैल्यू चेन जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया है, उसका लाभ नहीं उठा पाएगा। ऐसे ही इकोनॉमी में रोजगार पर प्रश्न आएगा, तो अगर इस प्रकार का सिस्टम रहेगा तो स्वाभाविक है जिनके पास कौशल है वो उठा पाएंगे, जिनके पास नहीं है वो नहीं उठा पाएंगे। आप ऐसे ही कनेक्ट करके चलिएगा। मिलते हैं फिर से अपने नए सेशन में। द हिंदू की क्लास आप लोग कभी मत छोड़िएगा, याद रखिएगा। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद, तब तक के लिए जय हिंद, let's crack it.